This meeting is being recorded.
हरे कृष्णा, आप सभी भक्तों का हार्दिक स्वागत है हमारे इस कोर्स में जिसका नाम है गीता अवलोकन। और आज हम अध्याय चौदह पर अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएँगे। इस अध्याय पर हम एक कक्षा पहले ले चुके हैं तो आज की ये कक्षा का भाग दो है अध्याय चौदह के ऊपर। और इस अध्याय का शीर्षक है प्रकृति के तीन गुण। ये हमारी तेरासीवीं कक्षा है। मंगलाचरण प्रार्थनाओं से मैं इस कक्षा को आरंभ करूँगा। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानंजनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरोः श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च। श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे कृष्ण करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमोऽस्तु ते। तप्तकाञ्चन गौराङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण कृष्ण, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे हरे। आपके सामने इस समय श्रीमद् भगवत गीता अध्याय चौदह का अवलोकन मानचित्र है और इस मानचित्र में आप अच्छे से देख सकते हैं कि इस अध्याय को चार मुख्य विभागों में बांटा गया है। पिछले सत्र में पहले इस भाग के अध्याय चौदह के पहले भाग में हमने पहले श्लोक से लेकर छठवें श्लोक तक अपनी चर्चा पूरी करी थी, जिसमें भौतिक गुणों द्वारा आत्मा का बंधन। तो आज इसी विभाग के आगे के जो श्लोक हैं सातवां, आठवां, नौवां, उन पर चर्चा करेंगे और उसके बाद हम ये दूसरा विभाग दसवें से लेकर तेरहवें श्लोक तक जो चलता है, उसको समाप्त करने का आज पूरा पूरा प्रयास करेंगे। तो पहले विभाग में इस बात पर चर्चा हुई है कि भौतिक गुणों के द्वारा आत्मा कैसे बंध जाती है। आज भी इसके ऊपर काफ़ी चर्चा होगी और गुणों की प्रधानता को कैसे पहचान सकते हैं। तो हमने गुण समझे कि सत्व गुण है, रजोगुण है, तमोगुण है तो कौन सा व्यक्ति किस गुण के प्रभाव में है, इसको हम कैसे जान सकते हैं, उसके अलग अलग विशेषताएँ जो हैं आज हम देखेंगे। लेकिन इससे पहले हम आज की कक्षा आरंभ करें। हम पिछली कक्षा में जो हमने बात करी थी उस पर एक बार आपका ध्यान आकर्षित करते हैं। पुनः स्मरण करेंगे, अर्थात सिंहावलोकन। थोड़ा थोड़ा आगे पढ़ने से पहले पीछे जो हमने थोड़ा पढ़ा है उसको समेटते हुए चलेंगे तो कक्षा में अध्ययन अच्छा होगा। देखिए, पहला श्लोक जो हमने पढ़ा उसमें भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि ये मैं तुम्हें एक बार दिव्य ज्ञान ज्ञान का गुणगान करने वाला हूँ। मतलब आ, आ, अभी जो इस अध्याय में भगवान अर्जुन को ज्ञान देने वाले हैं, सबसे पहले उसका गुणगान करते हैं, सबसे पहले उसकी महिमा का बखान करते हैं कि भाई देखो ये ज्ञान जो मैं तुम्हें देने वाला हूँ ये वास्तव में सर्वश्रेष्ठ है। अभी थोड़ी देर पहले ही हम उषा माता जी से, गाजियाबाद की रहने वाली उषा माता जी, उनसे एक चर्चा कर रहे थे कि भाई आ, कौन सा ज्ञान मैं स्वीकार करूँ। तो यहाँ देखिए गीता में भगवान श्री कृष्ण स्वयं बोल रहे हैं कि ये ज्ञाना नाम ज्ञानम उत्तमम, ज्ञाना नाम ज्ञानम उत्तमम, मतलब ये सर्वश्रेष्ठ ज्ञान है। इसका मतलब ये नहीं है कि बाकी के जो ज्ञान है उनकी कोई सार्थकता नहीं है, उनकी कोई कीमत नहीं है। हर ज्ञान का कोई ना कोई बात जो है वो मनुष्य की चेतना को ऊपर लेकर आता है। लेकिन ये जो ज्ञान इसमें दिया गया है भगवत गीता में, ये उत्तमम है, मतलब ये चेतना के सर्वश्रेष्ठ पायदान पर आपको लेके लेके आने की क्षमता रखता है, है ना। तो आपको समाज में अन्य जो संस्थाएँ हैं जो ज्ञान बांट रही हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वो कोई बहुत गलत काम कर रही हैं, पर मेरा कहने का तात्पर्य ये है कि अन्य संस्थाएँ भी अपने अपने तरीके से वो मनुष्य की चेतना को ऊपर उठा रही हैं। कोई व्यक्ति अगर बहुत नीचे की चेतना में है तो उसको भी एक अच्छा ज्ञान देने के बाद उसको ऊपर उठा रही हैं। जैसे एक ज्ञान ये भी है कि झूठ मत बोलो, सच बोलो, ये भी एक अच्छा ज्ञान है, इसमें क्या बुराई है भाई, हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए, हमें सच बोलना चाहिए। लेकिन भगवत गीता में जिस प्रकार का ज्ञान दिया गया है वो कहीं आगे है, वो कहीं दिव्य है, कहीं आध्यात्मिक दृष्टिकोण से कहीं श्रेष्ठ है। भगवत गीता में क्या बताया गया है? तुम शरीर नहीं हो, तुम आत्मा हो।
और किसे दिया गया है ज्ञान? ये अर्जुन को दिया गया है। अर्जुन कौन है? अर्जुन एक ऐसा व्यक्ति है जो वास्तव में एक बड़ा ही सर्वश्रेष्ठ चरित्र का व्यक्ति है, एक राजसी परिवार से आता है, एक बड़ा ही आ, आ, अच्छे आ, अच्छे परिवार से वो आता है, जहाँ पर उसको ये शिक्षा देना कि झूठ मत बोलो सच बोलो, ये तो उसके लिए बहुत साधारण सी बात है। ऐसी शिक्षा तो उसको तो उसके मन में कूट कूट के भरी हुई है। लेकिन ये जो आध्यात्मिक ज्ञान है, तुम शरीर नहीं हो, तुम आत्मा हो, है? भगवान का एक आध्यात्मिक धाम भी होता है। तुम भौतिक जगत के रहने वाले नहीं हो, तुम आध्यात्मिक जगत के रहने वाले। ये एक विशेष प्रकार का ज्ञान है, इसे दिव्य ज्ञान कहा जाता है। दिव्य ज्ञान का अर्थ है जो इस भौतिक जगत से संबंधित नहीं है, भौतिक जगत से यदि पार जाना हो उसको दिव्य कहा जाता है। यहाँ की मतलब जो जो इस भौतिक जगत का नहीं है उसे उसे दिव्य कहा जाता है। तो इस इस ज्ञान को दिव्य इसलिए कहा गया है क्योंकि ये ज्ञान प्राप्त करने के बाद व्यक्ति यदि इस ज्ञान के अनुसार चले तो वह दिव्यता प्राप्त कर सकता है, अर्थात भौतिक जगत को पार करके आगे जा सकता है। तो इसीलिए भगवान यह कह रहे हैं कि ये दिव्य ज्ञान जो है सब, ये सर्वश्रेष्ठ है। सबसे पहले उसका गुणगान करते हैं और फिर कहते हैं कि ये ये बात मैं तुमसे अब फिर कह रहा हूं। मतलब भगवत गीता के नवें और दसवें अध्याय में जहां पर उन्होंने भक्ति योग के बारे में कहा है, भक्ति योग के बारे में कहते हुए उन्होंने क्या विशेषता बताई? राजगुह्यम, राजविद्या राजगुह्यम। राजविद्या मतलब ये विद्याओं का राजा है। भक्ति योग का जो ज्ञान है वो विद्याओं का राजा है। ये बात भगवान श्री कृष्ण भगवत गीता में बड़ा स्पष्ट कह रहे हैं। इनमें श्लोकों के अर्थ को समझने में कोई मतलब कठिनाई नहीं होनी चाहिए। जो विशेष रूप से उत्तर भारत के लोग हैं जिनका हिंदी का अच्छा पकड़ है, तो संस्कृत को पढ़ के ही समझ सकते हैं कि इस ज्ञान की विशेषता क्या है। तो भगवान कहते हैं कि भाई उस ज्ञान को मैं फिर से कह रहा हूं। इस ज्ञान की फिर उन्होंने गुणगान करते हैं कि इस ज्ञान को प्राप्त करके मुनियों ने भी परम सिद्धि प्राप्त की है। तो मुनियों की बात यहाँ क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये ज्ञान योग का विभाग है। भगवत गीता का तेरहवां चौदहवां अध्याय जो है वो ज्ञान योग के विभाग के अंतर्गत आता है। और ज्ञान योगी कौन से होते हैं? वो मुनिजन होते हैं जो उपनिषद जैसे साहित्यों पर, उपनिषद जैसे शास्त्रों पर अपना ध्यान लगाते हैं, निर, निराकार की चिंता करते हैं। तो ऐसे लोग, उनको मुनि कहा जाता है। तो भगवान कह रहे हैं मुनियों ने भी परम सिद्धि प्राप्त की है। और इससे हमें यह भी पता लगता है कि देखिए भक्ति किसी भी स्तर से प्रारंभ की जा सकती है, क्योंकि आप यदि इसी चौदहवें अध्याय की बात करें तो छब्बीसवां और सत्ताईसवां श्लोक यदि आप पढ़ेंगे तो अंततः भगवान श्री कृष्ण ने यही समझाया है कि भाई हालांकि मैं तुम्हें ज्ञान योग के आधार पर ये सब बातें बता रहा हूं, लेकिन भक्ति करने के बाद आप मतलब इन सब गुणों को भी पार कर जाएंगे, जिन गुणों की यहाँ पर चौदहवें अध्याय में जो व्याख्या हो रही है।
तो अर्थात भक्ति किसी भी स्तर पर आरंभ की जा सकती है। यदि आप पापी से पापी व्यक्ति भी हैं, निकृष्ट से निकृष्ट व्यक्ति भी हैं, चांडाल किस्म के व्यक्ति हैं, ऐसा व्यक्ति भी यदि भक्ति की प्रक्रिया आरंभ करता है तो उसे अन्य किसी बात की आवश्यकता नहीं है। वो भक्ति की प्रक्रिया आरंभ करके सर्वश्रेष्ठ चेतना के स्तर तक उठ सकता है। यही बात भगवान कह रहे हैं फिर कि इस ज्ञान द्वारा मनुष्य मेरी प्रकृति प्राप्त कर सकता है। मेरी प्रकृति मेरी प्रकृति से क्या अर्थ है? जैसे भगवान जो है एकदम शुद्ध हैं, वैसी ही प्रकृति जो है वो मनुष्य प्राप्त कर सकता है। क्योंकि मनुष्य इस समय अशुद्ध किस बात से है? मनुष्य अशुद्ध इस बात से है कि वो ये जो सत्व गुण, रजोगुण और तमोगुण में ये जो बंध जाता है, इनकी अशुद्धता में ये जो बंध जाता है, उनको भी भगवान कह रहे हैं कि ये ज्ञान प्राप्त कर कर तुम मेरी प्रकृति प्राप्त कर सकते हो। फिर अब भगवान इस ज्ञान को ज्ञान देने को, इस इस नॉलेज को देना शुरू करते हैं। तो इस नॉलेज को देते हुए अब वो बताते हैं कि भाई देखो, जीव जीव जो है वो प्रकृति में कैसे आता है, दूसरा शरीर कैसे लेता है। पिछले अध्याय में भी मैंने कहा था, बार बार दोहरा रहा हूँ। जैसे मैंने आपको बताया था कि अध्याय दो में हम ये जानते हैं कि आत्मा मरता नहीं है, आत्मा एक शरीर से दूसरा शरीर ग्रहण कर लेता है। इस प्रकार से आत्मा का शरीर का ग्रहण करना चलता रहता है। फिर इस प्रकृति में प्रलय आती है, प्रलय आने पर ये जितनी भी जीवात्माएँ हैं वो भगवान के शरीर में विलय हो जाता है उनका, और प्रकृति जो है एक प्रकार से प्रधान मतलब एक अव्यक्त अवस्था में पहुँच जाती है है ना। तो अब यहाँ भगवान बता रहे हैं कि देखो जब ये सब सब चीज़ आरंभ होती है तो कैसे आरंभ होता है, वो डिटेल बता रहे हैं। कहते हैं जीव जब जब प्रकृति का आरंभ होता है, जब मैं, जब ये क्रिएशन होती है, जब ये सृजन होता है, तो ये जीवों को प्रकृति के गर्भ में मैं ही डालता हूँ, मैं ही वास्तव में उन्हें प्रकृति में पहुंचाता हूँ। और कैसे पहुंचाते हैं भगवान? भगवान केवल ये जो प्रधान है, जो ये अव्यक्त तत्व है प्रकृति का, उस पर अपना दृष्टिपात करते हैं। और जैसे ही दृष्टिपात करते हैं, वो प्रधान जो है वो महत तत्व के रूप में आ जाता है, जिसमें अब वो जितने भी भौतिक तत्व हैं वो सब अब सृजन के लिए उपयोग किए जा सकते हैं। और भगवान अपने दृष्टि से है, उन जीवात्माओं को प्रकृति के वो जो तत्व हैं जिनसे शरीर का निर्माण होता है, उनसे शरीर का निर्माण होता है, और उन जीवों को अपनी दृष्टि से उन तत्वों में, उन प्रकृति के तत्वों में, शरीरों में, अलग-अलग शरीरों में उनको स्थापित करते हैं, उनके गर्भ में स्थापित करते हैं।
तो यही बात भगवान कहते हैं, मैं ही बीज प्रदाता पिता हूँ, मैं ही बीज देता हूँ और प्रकृति माता के समान है जो जीव को जन्म देती है। हमने एक उदाहरण भी देखा था बिच्छू का और धान का, क्योंकि धान से कई बार बिच्छू के बच्चे पैदा होते नजर आते हैं, तो ऐसा लगता है कि जैसे धान बच्चे दे रहा हो, लेकिन वास्तव में धान बच्चे नहीं दे रहा है, वो तो मादा ने जो वहाँ अंडे दिए थे वहाँ से बच्चे आ रहे हैं। लेकिन चूँकि मादा उस समय दिखाई नहीं देती है तो ऐसा प्रतीत होता है कि भाई धान से बच्चे हो गए हैं। तो प्रकृति से जन्म होता है ऐसा लगता है हमको, लेकिन वास्तव में बीज कहाँ से आया था? सबसे पहले जो बीज आया था वो कहाँ से आया था? वो भगवान ने अपने दृष्टिपात करने के माध्यम से प्रकृति के गर्भ में स्थापित किया था। तो हर जीव का जो कर्म होता है उसके अनुसार उसको उस प्रकार का शरीर मिलता है। मान लो पिछले जन्म में किसी जीव का स्वभाव या कर्म ऐसा रहा कि बहुत बहुत मांस मच्छी खाता रहा हो, तो भगवान प्रकृति के अरेंजमेंट के अनुसार, व्यवस्था के अनुसार उसे एक शेर का शरीर मिल जाएगा, सिंह का शरीर मिल जाएगा। फिर भगवान आगे बताते हुए कहते हैं कि देखो ये प्रकृति तीन गुणों से युक्त है, और ये तीन गुण कौन-कौन से हैं? ये तीन गुण हैं सत्व, रजस और तमस। ये जब जीव इन प्रकृति के संपर्क में आता है तो चूँकि प्रकृति ये तीन गुणों से बनी हुई है तो गुणों के संपर्क में भी आता है। तो जब वो इन गुणों के संपर्क में आता है तो वो बंध जाता है। अब ध्यान कीजिए, तेरहवें अध्याय में हमने बाईसवां श्लोक बताया था, है? कारणम गुण संगस्य सद असद योनि जन्मसु, कारणम गुण संगस्य सद असद योनि जन्मसु, है? तो देखिए वही यहाँ पर बातें रिपीट हो रही हैं। जीव प्रकृति के संपर्क में आता है और इन तीन गुणों से बंध जाता है। कारणम गुण संगस्य, है, गुणों के संग से अब वो बंध रहा है। उसके बाद फिर अंत में छठवें श्लोक में हमने सत्व गुण की विशेषता बताई थी। सत्व गुण की विशेषता बताते हुए हमने बताया था कि भाई जो व्यक्ति, जो जीवात्मा को ऐसा शरीर मिलता है जिसमें सत्व गुण प्रधान है, तो ऐसा व्यक्ति वो ज्ञान के प्रति जो है वो उन्मुख होता है, वो ज्ञान प्राप्त करने के लिए उन्मुख होता है, वो ज्ञानी होता है। और चूँकि वो ज्ञान प्राप्त करता है, उसको अच्छे बुरे की विवेक होती है, विवेक होता है, तो वो अपने जीवन में कोई पाप कर्म नहीं करता है, वो अच्छे कर्म करता है। और चूँकि वो अच्छे कर्म करता है तो इसलिए सुखी रहता है। इसीलिए यहाँ देखिए, ज्ञान तथा सुख, इसकी विशेषताएँ क्या हैं सतोगुण की? ज्ञान तथा सुख। और इसके उदाहरण में प्रभुपाद जी ने अपने तात्पर्य में वैज्ञानिक और दार्शनिकों का, फिलोसफर्स और साइंटिस्ट, दो लोगों का उदाहरण दिया। अब देखिए, कोई दार्शनिक हो या कोई साइंटिस्ट हो, उसके लिए उसको बहुत अध्ययन करना पड़ता है, बहुत ज्ञान अर्जन करना पड़ता है, तो अच्छा बुरा समझते हैं। लेकिन इसके साथ, इस श्रेणी के लोगों के साथ तकलीफ क्या है? इस श्रेणी के लोगों के साथ, सतोगुण लोगों, सतोगुण में रहने वाले लोगों के साथ समस्या ये है कि उनके अंदर एक प्रकार का अहंकार आ जाता है कि हम श्रेष्ठ हैं, क्योंकि वो समाज में अपनी परिस्थिति सुधार लेते हैं, अच्छे बुद्धिमान लोग होते हैं, निर्णय उनके ठीक रहते हैं तो समाज में वो प्रगति करते हैं। धन से, साधनों से सब उन, वो साधन संपन्न रहते हैं। लेकिन ऐसा करने पर वो अन्य जीवों के प्रति एक प्रकार का भाव इस प्रकार का रखते हैं कि तो हमारे से निकृष्ट हैं और अपने लिए स्वयं के लिए भाव रखते हैं कि हम तो श्रेष्ठ हैं, हम तो सुपीरियर हैं। वो भूल जाते हैं कि वास्तव में भगवान की व्यवस्था से ही ये सब कुछ हो रहा है। या वो हर बात में ये सोचते हैं कि भाई ये तो हम हम करते हैं, हमारे प्रभाव के कारण हो रहा है। तो यही श्रेष्ठता का भाव ऐसे सतोगुणी लोगों को बांधता है, ये उनके बंधन का कारण है। अब देखिए, कारणम गुण संगस्य सद असद योनि जन्मसु। तो सतोगुण वाला व्यक्ति जो है जब इन गुणों से बंधता है तो फिर उसे सतो सत योनि ही मिलती है, अच्छी योनि मिलती है, लेकिन जन्म उसको भी लेना पड़ता है। जन्म मृत्यु जरा व्याधि के चक्र से, की तकलीफों से ऐसे व्यक्ति को भी गुजरना पड़ता है, उसे भी छुट्टी नहीं मिलती है। तो ये भगवान यहाँ पर बता रहे हैं। तो देखिए, ये जो ज्ञान आप भगवत गीता में ले रहे हैं, इसकी जो श्रेणी है वो साधारण एक प्रकार से समाज में जो नीतिगत ज्ञान हमको मिलता है, सच बोलो, झूठ मत बोलो, ईमानदारी से काम करो, बेईमानी मत करो, ये तो मनुष्य के स्तर पर रहने वाला ज्ञान है। अगर कोई व्यक्ति अपने आप को मनुष्य कहता है, उसको तो ये ज्ञान होना ही चाहिए। ये तो आप यदि सच बोलते हैं, झूठ नहीं बोलते हैं, ईमानदारी से काम करते हैं, तो वास्तव में आप मनुष्य के धरातल पर हैं। लेकिन भगवत गीता का ज्ञान आपको मनुष्य के धरातल पर नहीं रखता है। मनुष्य, भगवत गीता का ज्ञान आपको मनुष्य के धरातल से ऊपर उठाकर वो दिव्य धरातल पर लेकर जाता है। और इसकी बात आज आप देखिएगा, प्रभुपाद जी के तात्पर्यों में भी इसकी चर्चा होगी कि सत्व के धरातल से उठकर हम विशुद्ध सत्व के धरातल पर कैसे पहुँचते हैं। तो उसमें उसमें वास्तव में ईश्वर का भाव रहता है। ईश्वर का भाव मतलब भगवान की उसमें चेतना रहती है। खैर, जब ये चर्चा होगी तब हम वहाँ पर लेंगे, पर मैं इस बात को इसलिए समझाने का प्रयास कर रहा हूँ क्योंकि आप लोग जब बाहर समाज में जाएँगे, अलग-अलग संस्थाओं के लोगों से मिलेंगे, तो उन संस्थाओं के लोगों से आप अलग-अलग प्रकार का ज्ञान सुनेंगे। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो ज्ञान जो है उसको बिल्कुल सिरे से खारिज कर देना चाहिए। वो ज्ञान भी वास्तव में मनुष्य को समाज में उसकी चेतना को ऊपर लाने में सहायक हो सकता है, लेकिन वो सर्वश्रेष्ठ ज्ञान आपको दे रहा है, इस पर आ, मैं आ, पूरी तरह से आपको आ, ये बताना चाहूँगा कि ये आवश्यक नहीं है कि वो आपको सर्वश्रेष्ठ ज्ञान वो आपको दे रहे हैं। तो इस बात की आप थोड़ा सा आ, आ, अपने मन में और अपने बुद्धि में इस बात को समझें कि सर्वश्रेष्ठ ज्ञान में और सामान्य ज्ञान में एक अंतर होता है। सामान्य ज्ञान भी मनुष्य के हित में होता है, भला करता है, लेकिन सर्वश्रेष्ठ ज्ञान जो है वो सर्वश्रेष्ठ उसका भला करता है। ये ध्यान ध्यान रखिएगा। तो देखिए सातवां श्लोक अब हम पढ़ेंगे। सातवें श्लोक में भगवान कह रहे हैं, देखिए पिछले छठवें श्लोक में हमने सत्व गुण के बारे में पढ़ा, सातवें श्लोक में रजोगुण को वो उसकी व्याख्या कर रहे हैं। यहाँ बता रहे हैं कि सतो रजोगुण जो है वो कैसे, वो भी बंधन का कारण है। तो सत्व गुण में हमने बंधन का कारण क्या पढ़ा? श्रेष्ठ भाव का अहंकार होना। अब देखिए रजोगुण में बंधन का कारण क्या होता है, वो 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 जानने का प्रयास कीजिए। भगवान कहते हैं, रजो रागात्मकम विद्धि तृष्णा संग समुद्भवम तन्निबध्नाति कौन्तेय कर्म संगेन देहिनम। तन्निबध्नाति कौन्तेय कर्म संगेन देहिनम, है ना? अब देखिए ये आ, क्या बोल रहे हैं भगवान? भगवान कह रहे हैं रजो रागात्मकम विद्धि। रजो कहाँ से उत्पन्न होता है? राग से। राग मतलब क्या है? इच्छाएँ। कोई ना कोई अभिलाषा होना, कोई इच्छा होना। तो ये जब इच्छाएँ होती हैं कुछ ना कुछ प्राप्त करने की, कुछ ना कुछ हासिल करने की, वहाँ से रजोगुण का उद्भव होता है। रजोगुण की उत्पत्ति इच्छाओं से होती है। फिर तृष्णा संग समुद्भवम, तृष्णा संग समुद्भवम। तृष्णा तृष्णा किसको बोलते हैं? तृष्णा देखिए बोलते हैं प्यास को। किसी चीज़ की प्यास होना मतलब कोई चीज़ यदि हमारे पास नहीं है तो उसे प्राप्त करने की हमें प्यास लगती है, हमें तृष्णा होती है। तो जो प्राप्त नहीं हुआ है उसके लिए तृष्णा करना है। संग समुद्भवम, तृष्णा संग समुद्भवम। और जिस किसी किसी वस्तु के प्रति आसक्ति होती है, है संग मतलब आसक्ति हो जाना, उससे अटैचमेंट हो जाना, या राग को भी आप संग अटैचमेंट बोल सकते हैं। किसी चीज़ से यदि आपकी आसक्ति हो जाए, कोई चीज़ आपने ऑलरेडी प्राप्त कर ली हो, आपके पास पहले से ही हो, तो उसके लिए आसक्ति हो जाती है। तो दो चीज़ें बताई गई हैं, जो है उसके लिए आसक्ति और जो नहीं है उसके लिए तृष्णा। अगर आज आपके पास स्कूटर है तो तृष्णा किसकी कि मेरे पास गाड़ी हो, गाड़ी है तो तृष्णा किसकी मेरे पास दो गाड़ी हो, दो गाड़ी है तो भाई मेरे पास वो लेटेस्ट वाली हो, सबसे महँगे वाली हो, इत्यादि इत्यादि। तो ये हो गई तृष्णा। और आसक्ति, मेरे पास आज एक बंगला है तो बंगला मेरे पास बना रहे, कोई मेरे से छीन ना ले, ये हुई प्राप्त कर ले हुए के प्रति आसक्ति। रजो रागात्मकम विद्धि तृष्णा संग समुद्भवम।
उसके बाद भगवान कहते हैं, तन निबध्नाति कौन्तेय कर्म संगेन देहिनम। और तन निबध्नाति निबध्नाति बध बध मतलब बांधना। तो ये बांधती हैं हे कुंती पुत्र, कौन्तेय मतलब हे कुंती पुत्र, इसको ये सब चीज़ें बांधती हैं। क्या चीज़ें बांधती हैं? कर्म संगेन देहिनम, कर्म संगेन देहिनम। कर्म संगेन मतलब देहदारी जीव जो है सकाम कर्मों से बंध जाता है। अब देखिए आगे हम प्रभुपाद जी का तात्पर्य पढ़ेंगे तो ये बात स्पष्ट हो जाएगी कि वो आ, कर्मों से कैसे बनता है। तम तन निबध्नाति कौन्तेय कर्म संगेन देहिनम। पर यहाँ ये दो तीन चीज़ें ध्यान रखिए कि इसमें दो चीज़ होती हैं, जो प्राप्त नहीं होता उसके लिए तृष्णा और जो प्राप्त हो जाता है उसके लिए आसक्ति। और ये बंधता किससे है? ये बंधता है सकाम कर्मों से। ध्यान कीजिए, जो सतोगुणी व्यक्ति है वो किससे बनता है? वो सुख की भावना से बनता है। सुख कैसा? मैं तो श्रेष्ठ हूँ या मैं तो अच्छा हूँ। ये लोग जो हैं ये नहीं समझ पा रहे, लेकिन मैं समझता हूँ, मेरे पास ज्ञान है, मैं श्रेष्ठ हूँ। इस अहंकार के भाव से सतोगुणी व्यक्ति बनता है। और रजोगुणी व्यक्ति किससे बनता है? वो बनता है सकाम कर्मों से। अब ये आगे प्रभुपाद जी के तात्पर्यों में इस चीज़ को आप देखेंगे कि वो सकाम कर्मों से कैसे बनता है। हम प्रभुपाद जी के तात्पर्यों को अलग अलग बिंदुओं मैंने यहाँ बांटा हुआ है और मैं पढ़ता हूँ आपके लिए। और यहाँ देखिए जो चीज़ें मैंने हाईलाइट कर रखी हैं उन पर हम थोड़ा सा रुककर चर्चा करेंगे। तो प्रभुपाद जी यहाँ कह रहे हैं, रजोगुण की विशेषता है पुरुष तथा स्त्री का पारस्परिक आकर्षण। पारस्परिक आकर्षण, देखिए पिछले अभी श्लोक में हमने क्या पढ़ा? रागात्मकम विद्धि है, उत्पत्ति जो हमारे पास नहीं है उसकी इच्छा करना है, कुछ ना कुछ एंजॉयमेंट की, कुछ ना कुछ आनंद लेने की इच्छा करना। और सर, संसार का सर्वश्रेष्ठ आनंद क्या है? विपरीत लिंग के साथ संपर्क करना, ये संसार में काम सुख करना, ये वास्तव में संसार का सर्वश्रेष्ठ आनंद है। तो इसका रजोगुण का जो सब, सबसे अधिक प्रभाव यदि कोई है तो वो आप देख सकते हैं पुरुष तथा स्त्री के पारस्परिक आकर्षण में। पुरुष स्त्री के प्रति आकर्षित होता है, स्त्री पुरुष के प्रति आकर्षित होती है, है ना। <clears throat> तो यह रजोगुण कहलाता है। ये रजोगुण की एक तरीके से आप ये समझिए कि सबसे आसानी से समझने आने वाली अभिव्यक्ति है। जब इस रजोगुण में वृद्धि हो जाती है तो मनुष्य भोग के लिए ललायित हो जाता है। अब वो भोग करना चाहता है। देखिए यहाँ पर यहाँ पर एक पुरुष दिखाया गया, एक स्त्री दिखाई गई है। तो पुरुष जब स्त्री को देखता है तो वो भोग करने की लालसा करता है, उसके बाद भोग के अंदर पड़ता है। तो ये यहाँ पर इस चित्र के माध्यम से दिखाया गया है।
वह इंद्रिय तृप्ति चाहता है। इस इंद्रिय तृप्ति के लिए वह रजोगुणी समाज में या राष्ट्र में सम्मान चाहता है और सुंदर संतान चाहता है, स्त्री तथा घर सहित सुखी परिवार चाहता है। तो ये रजोगुण की विशेषताएँ हैं। वो अपने लिए एक तरीके से जिसे आज की तारीख में बोलते हैं ना स्टेटस, मेरे, मेरा समाज में एक स्थान हो, मेरा समाज में एक स्टेटस हो, लोग बाग मुझे माने कि भाई हाँ मैं कुछ हूँ, मैं फलाने का फलाना आदमी हूँ, मेरी फलानी चीजें जो है मैंने अपने समाज में अपने जीवन में उनको हासिल किया है। और परिवार के स्तर पर वो कि भाई मेरी स्त्री सुंदर है, मेरी संतान बहुत सुंदर है, मेरी संतान जो है बहुत पढ़ी लिखी है, उसने तो फलानी चैंपियनशिप जीती है, मेरा लड़का जो है वो आ, क्लास में फर्स्ट आता है और मेरा घर इतना बड़ा है, इत्यादि इत्यादि। तो समाज में और राष्ट्र में सम्मान, ये जो इंद्रिय तृप्ति है, ये जो भावना है कि भाई हम समाज के अंदर कुछ हैं, कहीं पहुँचे हुए हैं, ये रजोगुण की विशेषताएँ हैं, ये जो भावनाएँ हैं रजोगुण से आती हैं। अब ये देखिए, अब प्रभुपाद जी यहाँ इस अगले बिंदु में बता रहे हैं कि वो व्यक्ति बंधता कैसे है। जब तक मनुष्य इनकी लालसा करता रहता है तब तक उसे कठिन श्रम करना पड़ता है। देखिए यहाँ बात आती है, उसको क्या चाहिए? उसको सुंदर स्त्री चाहिए, उसको अच्छी संतान चाहिए, उसको अच्छा बड़ा घर चाहिए, बड़ा बैंक बैलेंस चाहिए, गाड़ी चाहिए, इत्यादि इत्यादि सब कुछ चाहिए। लेकिन ये कोई एकदम तो आता नहीं है। इसके लिए क्या करना पड़ता है? कठिन श्रम करना पड़ता है, काम करना पड़ता है, बहुत कठिन श्रम करना पड़ता है। अतः यहाँ पर स्पष्ट कहा गया है कि मनुष्य अपने कर्म फलों से संबद्ध होकर ऐसे कर्मों से बंध जाता है। तो जब वो श्रम करेगा, काम करेगा, तो कभी वो जब रजोगुण में होगा तो कभी वो किसी के साथ चीटिंग करेगा, कभी वो किसी के साथ राजनीतिक तरीके से व्यवहार करेगा। अपना स्वार्थ उसको जब सिद्ध करना है तो अपना स्वार्थ सिद्ध करने के लिए कई बार उसको उल्टे सीधे रास्ते भी लेने पड़ते हैं। तो ऐसे कर्मों का प्रभाव ऐसा होता है कि वो अब प्रकृति जो है उसको बाँध देती है कि भाई तुमने इस प्रकार का कर्म किया है तो इस प्रकार का कर्म करने के लिए जब उसका फल तुमको भोगना पड़ेगा तो तुमको अब अगला शरीर लेना पड़ेगा। तो यहाँ उसी बात को यहाँ भगवान कृष्ण कह रहे हैं, तद निबध्नाति कौन्तेय कर्म संगेन देहिनम। तो राग की वजह से, तृष्णा की वजह से उसको बहुत काम करना पड़ता है, उसको हासिल करने के लिए बहुत काम करना पड़ता है और इस तरह से वो कर्म फलों से संबद्ध होकर ऐसे कर्मों से बंध जाता है। तो सतोगुणी व्यक्ति किससे बंधा? श्रेष्ठता के सुख के अहंकार के कारण वो बनता है। और रजोगुणी व्यक्ति किससे बंधा? अपने कर्मों से बंधा, सकाम कर्मों से।
फिर यहाँ पर प्रभुपाद जी अपने तात्पर्य में एक बड़ी अच्छी बात लिख रहे हैं, आधुनिक सभ्यता में रजोगुण का मानदंड ऊँचा है। प्राचीन काल में सतोगुण को उच्च अवस्था माना जाता था। है ना, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर प्रभुपाद जी ने इस बात को बड़ा स्पष्ट बताया है कि रजोगुण का अगर प्रभाव आपको देखना है तो मॉडर्न सोसाइटी पर अगर आप नजर डालें तो आप देख सकते हैं कि रजोगुण आज की तारीख में जो स्टैंडर्ड है, कौन व्यक्ति श्रेष्ठ है और कौन व्यक्ति निकृष्ट है, कौन व्यक्ति अच्छा है और कौन व्यक्ति बेवकूफ है, पागल है, उसका मानदंड कहाँ से निर्धारित होता है? रजोगुण से निर्धारित होता है। उसको कैसे, देखिए समझने का प्रयास कीजिए। मान लीजिए अमेरिका का राष्ट्रपति अपनी सेक्रेटरी के साथ किसी प्रेम प्रकरण में या प्रेम प्रसंग में फंस जाए है, और ये बात अखबार वाले लीक कर दें और अमेरिका का राष्ट्रपति भी इस बात को स्वीकार कर ले कि भाई हाँ, मेरी अपनी सेक्रेटरी के साथ कुछ रिश्ता था, कुछ नाता था। तो वास्तव में यदि आप चर्चा देखेंगे समाज के लोगों में, बोले क्या फर्क पड़ता है, एक के साथ था कि दो के साथ था। जब तक वो देश की अर्थव्यवस्था को ठीक रख रहा है, देश में शेयर बाजार जो है वो ऊपर जा रहा है, लोग बागों को इनकम टैक्स में छूट दे रहा है, लोग बाग अच्छा कमा रहे हैं, इस बात से क्या फर्क पड़ता है कि वो अपनी सेक्रेटरी के साथ उसका संबंध था या अपनी पड़ोसन के साथ संबंध था या पाँच स्त्रियों के साथ और उसका संबंध। मतलब ये कि जब समाज में अधिकतर लोग रजोगुण के प्रभाव में होते हैं तो उन्हें नैतिकता, धर्म के अनुसार होने वाले आचरण, इन बातों में कोई बहुत ज्यादा विशेष रुचि नहीं रहती। उनकी रुचि रहती है कि भाई हमारे घर के अंदर धन संपत्ति का जो फ्लो बना हुआ है, जो प्रवाह बना हुआ है अंदर आने का, उसमें कोई व्यवधान ना आए, बाकी दुनिया भाड़ में जाए, है ना, ऐसा उनका सोचना होता है। तो यही बात प्रभुपाद जी यहाँ लिख रहे हैं कि आधुनिक सभ्यता में रजोगुण का मानदंड ऊँचा है, प्राचीन काल में सतोगुण उच्च अवस्था में माना जाता था। तो ये प्रभुपाद जी यहाँ समझाने का प्रयास कर रहे हैं। <clears throat> चलिए आगे चलते हैं। अब अगला जो हमने सत्वगुण के बारे में समझ लिया, सत्वगुण कैसे बांधता है, हमने रजोगुण के बारे में समझ लिया कि रजोगुण कैसे बांधता है। अब थोड़ी सी चर्चा करते हैं तमोगुण कैसे बांधता है। भगवान कहते हैं तमस्त्व ज्ञान जम विद्धि मोहनम सर्वदेहिनाम प्रमादालस्य निद्रा भी तन्निबध्नाति भारता। देखिए ये जो शब्द है तन्निबध्नाति, ये बार बार आ रहा है। देखिए यहाँ पर देखिए, तद निबध्नाति, जहाँ रजोगुण की चर्चा करें, तद निबध्नाति कौन्तेय, और अगले श्लोक में आप बोल रहे हैं तन निबध्नाति भारता। तो बार बार भगवान बता रहे हैं कि कैसे तमोगुण बंधन का कारण बनता है। क्या बोल रहे हैं? तमस, तमस्त्वक अज्ञान जम विद्धि। तमस, ये तमोगुण जो है ये अज्ञान से आता है। अज्ञान जम, जम का मतलब है जन्म लेता है। कहां से जन्म लेता है? अज्ञान से जन्म लेता है। विद्धि, ये जानो, ये मानो हे अर्जुन, ये समझो कि तमस कहां से आता है। तमस आता है अज्ञान से। मोहनम सर्वदेहिनाम, और ये तमोगुण जो है ये वास्तव में समस्त देहधारी जीवों का मोह है। समस्त देहधारी जीवों का मोह है। इस बात को थोड़ा समझने का प्रयास करेंगे। देखिए, ये जो समस्त देहधारियों का ये मोह है, ये भगवान ने सातवें श्लोक में या छठवें श्लोक में नहीं बोला है। विशेष रूप से तमोगुण को लेके उन्होंने ये बोला है। तो तमोगुण को इन्होंने कहा है कि ये सभी देहधारी जीवों का मोह है। इसका अर्थ क्या है? चलिए इसके अर्थ पे भी दो मिनट बाद चर्चा करते हैं, पहले इसका अनुवाद जो है पूरा कर लेते हैं कि ये अज्ञान से उत्पन्न होता है, समस्त देहधारी जीवों का मोह है, और इसका प्रभाव क्या होता है? प्रमाद, आलस्य, निद्रा। प्रमाद का मतलब है पागलपन। पागलपन का अर्थ ये होता है कि पागलपन यहाँ पर भगवान का कहने का तात्पर्य यह है कि जो पागल व्यक्ति होता है उसको सही और गलत में अंतर नहीं मालूम होता है। वो गलत चीज को भी देखकर बड़ा प्रसन्न हो जाता है और सही चीज को देखकर दुखी हो जाता है। तो ऐसी अवस्था होती है। ये प्रमाद मतलब एक एक जैसे पागल होता है जो निर्णय नहीं ले पाता है, सही और गलत में विवेक नहीं कर पाता है, ये ऐसा व्यक्ति होता है। आलस्य, आलस्य मतलब निष्क्रिय, कुछ करना नहीं चाहता है, कुछ हाथ पैर हिलाना नहीं चाहता है, निष्क्रिय रहता है। तो ये निष्क्रियता जो है वो जो रजोगुणी व्यक्ति है, जो हमने पिछले श्लोक में पढ़ा है, रजोगुणी, रजोगुणी व्यक्ति निष्क्रिय होता है, मतलब सॉरी सक्रिय होता है, वो बहुत एक्टिव होता है, उसको काम करना होता है क्योंकि उसको धन कमाना है, उसको नाम कमाना है, सम्मान कमाना है, तो वो बहुत सक्रिय होता है। लेकिन तमोगुणी व्यक्ति आलस्य और फिर निद्रा, और सोता बहुत है, आलस्य और नींद से बंधता है। तो भगवान कहते हैं तन निबध्नाति भारता, कि ये जो तमोगुणी व्यक्ति है ये प्रमाद, आलस्य और निद्रा, ये तीनों चीजों से बांधती, इसको बांधती है। मतलब एक तरीके से अज्ञान उसको बांधता है। <clears throat> तो मैं आपको दो दो बातें यहाँ पर आपके लिए यहाँ इस पर चर्चा करना चाहूंगा। अज्ञान और समस्त देहधारी यहाँ पर क्यों लिखा गया है?
तो देखिए, तमोगुण का मतलब है अंधकार और यहाँ पर बोला गया है नींद। तो नींद तो हम लोगों को भी चाहिए, जो सामान्य लोग हैं या जिस प्रकार से जो तमोगुण के बहुत ज़्यादा प्रभाव में नहीं है यदि कोई व्यक्ति, तो नींद तो उस व्यक्ति को भी चाहिए, जो सतोगुणी व्यक्ति है उसको भी नींद चाहिए। तो यहाँ भगवान क्या कह रहे हैं, मोहनम सर्वदेही नाम। तो ये जो तमोगुण है ये वास्तव में सभी देहधारियों को बांधता है, ये सभी के अंदर उपस्थित रहता है और उसका एक उदाहरण है नींद। लेकिन जो व्यक्ति तमोगुण से विशेष रूप से प्रभावित होता है, मतलब बहुत अधिकता में उसके अंदर तमोगुण होता है, वो बहुत अधिक नींद से प्रभावित होता है। तो ये जो रजोगुण है या जो तमोगुण है, ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ नकारात्मक रूप से ही देखे जाने वाले हैं, इनका सकारात्मक भी एक दृष्टिकोण है। पर यदि ये गुण किसी व्यक्ति के ऊपर बहुत अधिक मात्रा में हावी होने लगे तो उसका प्रभाव यहाँ पर एक प्रकार से ये बताया गया है। तो आठवें श्लोक में भगवान कह रहे हैं कि ये अज्ञान से उत्पन्न होता है और समस्त देहधारी जीवों का मोह है। <clears throat> अब यहाँ पर देखिए, अज्ञान से उत्पन्न होने का क्या मतलब है? अज्ञान से उत्पन्न होने का मतलब यह है कि अब उदाहरण लीजिए कि कोई व्यक्ति शराब पीता है या शराब पीना शुरू करता है अपने जीवन में, तो जिस समय जिस आ, जिस समय वो यह निर्णय लेता है कि भाई ठीक है, मैं थोड़ा सा शराब पी के देखता हूँ, शायद इसके अंदर कोई मजा आएगा, कुछ आनंद आएगा, तो ऐसे समय में उस व्यक्ति को मालूम होता है कि भाई देखिए, शराब पीने से स्वास्थ्य खराब होता है, लीवर खराब होता है और इसके बहुत सारे और भी परिणाम होते हैं। लेकिन नहीं, उस समय वो चूंकि अज्ञान से बंधा हुआ होता है तो वो ये निर्णय लेता है कि मैं शराब पीऊंगा। शराब पीने के बाद जब उसको वो लत लग जाती है, जब वो उसकी गिरफ्त में आ जाता है, तब वो अज्ञान जो है वो ऐसा नहीं है कि वो कम हो जाता है, तब वो अज्ञान और बढ़ जाता है। अब अज्ञान में क्या करता है, अब उसे शराब पीने के लिए पैसे चाहिए, पैसे चाहिए पैसे चाहिए तो वो घर पे मारपीट करता है, चोरी करता है, किसी से उधार लेता है, अपना घर गिरवी रख देता है, है यहाँ तक कि किसी की हत्या भी कर सकता है। तो अज्ञान जो है ये धीरे धीरे है, एक बार तो उसने शुरुआत में अज्ञान का काम किया, अज्ञान के आधार पर एक निर्णय लिया, लेकिन ये अज्ञान जो है वो धीरे धीरे और गहराता चला जाता है, और गहराता चला जाता है, और गहराता चला जाता है। तो जैसे आप ध्यान कीजिए तेरहवें अध्याय में बाईसवां श्लोक, कारणम गुण संगस्य। जैसे मैंने आपको एक उदाहरण दिया था फ़िल्म का थिएटर, है तो पहले वो इच्छा करता है जीव कि मैं मैं फ़िल्म में थिएटर में फ़िल्म देखूँगा।
उस फ़िल्म में अलग अलग प्रकार के दृश्य होते हैं और उनमें से उसको कुछ विशेष प्रकार के दृश्य जो हैं वो अलग से बहुत अच्छे लगते हैं। फिर जब वो उस थिएटर से बाहर जाता है तो वो वैसी ही फ़िल्में देखना पसंद करता है। मान लीजिए उसे रोमांटिक दृश्य बहुत पसंद आए हैं तो जब थिएटर के बाहर जाएगा तो रोमांटिक दृश्य वाली फ़िल्म अधिक देखना पसंद करेगा। तो इसी तरीके से ये जो व्यक्ति होता है तमोगुण में तो तमोगुणी वस्तुओं का जब वो सेवन करने लगता है, जैसे शराब है, मादक द्रव्य है, सिगरेट है, उसके बाद ये इनकी लत में ऐसे फंसता चला जाता है कि फिर अब वो और किसी वस्तु का चुनाव नहीं कर पाता है, ये वहीं पर अटक के रह जाता है, उनसे बंध के रह जाता है। तो अज्ञान से अज्ञान उत्पन्न होता है और वो और गहरा अज्ञान उत्पन्न होता है और धीरे धीरे ऐसा व्यक्ति उसमें बंधता चला जाता है। प्रभुपाद जी के तात्पर्यों के माध्यम से समझने का प्रयास कीजिए। देखिए, प्रभुपाद जी ने लिखा है, इस श्लोक में तू शब्द का प्रयोग उल्लेखनीय है। इसका अर्थ है कि तमोगुण देहधारी जीव का अत्यंत विचित्र गुण है। देखिए, यहाँ पर कहाँ है तू शब्द? तस्मात्व तस्मात्व अज्ञान जम तमस्त्व अज्ञान जम तमस मतलब तमोगुण, त्व जो है वो तू की जब संधि हो जाती है तो तमस्त्व अज्ञान अज्ञान मतलब अज्ञानी व्यक्ति और वहाँ से उसका जन्म होता है। तो प्रभुपाद जी उसी का यहाँ उल्लेख कर रहे हैं। इस श्लोक में तु शब्द का प्रयोग उल्लेखनीय है। इसका अर्थ है कि तमोगुण देहधारी जीव का अत्यंत विचित्र गुण है। तो तू शब्द का मतलब क्या है? लेकिन। तो ये श्लोक जो है ये आ, लिखा गया है कि लेकिन तमोगुण जो है वो अज्ञान से जन्म लेता है। तो प्रभुपाद जी यहाँ तो इसलिए लेकिन शब्द इसलिए लिखा गया है कि वो ये बताना चाह रहे हैं कि ये सतोगुण से सर्वथा विपरीत है। सतोगुण में क्या बात है? सतोगुण में ज्ञान है, सतोगुण में सुख है, लेकिन इसमें क्या है? इसमें अज्ञान है, इसमें दुख है, है? तो इसलिए इसको लिखा गया है सतोगुण से सर्वथा विपरीत है। सतोगुण में ज्ञान के विकास से मनुष्य यह जान सकता है कि कौन क्या है, लेकिन तमोगुण तो इसके सर्वथा विपरीत होता है। तो एक पॉइंट ये कि तमोगुण सतोगुण के बिल्कुल अपोजिट है। रजोगुण एक्चुअली सतोगुण और तमोगुण के कुछ कुछ बीच में कह सकते हैं आप। जो भी तमोगुण के फेर में पड़ता है वह पागल हो जाता है और पागल पुरुष यह नहीं समझ पाता कि कौन क्या है। वह प्रगति करने की बजाय अधोगति को प्राप्त होता है। भाई आप गलत तरीके से अपना जीवन यापन करेंगे, निर्णय लेंगे तो अधोगति को प्राप्त तो होंगे ही, है ना। और देखिए यहाँ पर वैदिक साहित्य में तमोगुण की परिभाषा इस प्रकार दी गई है। फिर यहाँ संस्कृत में एक प्रभुपाद जी कुछ कोट करते हैं वेदों से। उसका अर्थ यह है, अज्ञान से वशीभूत होने पर कोई मनुष्य किसी वस्तु को यथारूप में नहीं समझ पाता। अज्ञान के वशीभूत होने पर कोई व्यक्ति या किसी भी वस्तु को यथारूप नहीं।
आप सुन सकते हैं मुझे?
हाँ जी।
हाँ
जी।
हाँ सर यस सर।
सुन सकते हैं।
ठीक है, ओके जी, मैं एक बार शेयर करता हूँ आपके साथ। बीच में आप अनम्यूट कर लेते हैं तो मुझे थोड़ा सा एक बार को डिस्टर्ब हो जाता है, तो कृपया करके आप थोड़ा ध्यान रखिएगा। हाँ जी, एक बार मैं फिर से माफ कीजिए। तो मैं यही आपसे कह रहा था कि अभी वैदिक साहित्य में तमोगुण की परिभाषा इस प्रकार से दी गई है कि <clears throat> तमोगुण मतलब कोई भी वश, कोई भी व्यक्ति जो है आ, किसी भी वस्तु को यथारूप नहीं समझ पाता है कि सही क्या है गलत क्या है, इस पर वो निर्णय नहीं ले पाता है। फिर आगे लिखते हैं, ऐसे लोग अत्यंत आलसी होते हैं। जब उन्हें आध्यात्मिक ज्ञान में सम्मिलित होने के लिए आमंत्रित किया जाता है तो वे अधिक रुचि नहीं दिखाते हैं। वे रजोगुणी व्यक्ति की तरह भी सक्रिय नहीं रहते हैं। तो देखिए यहाँ रजोगुणी व्यक्ति के साथ उनका यहाँ पर तुलना की गई है। रजोगुणी व्यक्ति कम से कम सक्रिय तो होता है, आ, वो कम से कम इस बात के लिए तो प्रेरित होता है कि भाई मुझे मेहनत करनी है, मुझे काम करना है, मुझे कुछ प्राप्त करना है। वो भले ही आ, अपने स्वार्थ के अंतर्गत करता हो, लेकिन वो सक्रिय तो होता है। लेकिन ये व्यक्ति तो आ, सक्रिय नहीं होता है, तो बिल्कुल निष्क्रिय रहता है, आलस। अतएव तमोगुण में लिप्त व्यक्ति एक अन्य गुण का एक अन्य गुण यह भी है कि वह आवश्यकता से अधिक सोता है। छह घंटे की नींद पर्याप्त है, लेकिन ऐसा व्यक्ति दिन भर में दस बारह घंटे तक सोता है। ऐसा व्यक्ति सदैव निराश प्रतीत होता है और भौतिक द्रव्यों तथा निद्रा का निद्रा के प्रति व्यसनी बन जाता है। तो यहाँ कई बातें प्रभुपाद जी लिख रहे हैं। एक तो बहुत सोता है। प्रभुपाद जी कह रहे हैं कि सामान्य रूप से छह सात घंटे की नींद पर्याप्त होती है। अब किसी किसी व्यक्ति में सात घंटा हो सकता है, किसी में पांच घंटा हो सकता है, पर अमूमन पांच सात घंटे की नींद जो है वो पर्याप्त होती है किसी भी व्यक्ति को तरोताजा करने के लिए। लेकिन जो तमोगुण के प्रभाव में है वो दस बारह घंटे यानी, यानी कि कई बार तो दिन दिन भर तक लोग सोते हैं। और ऐसा व्यक्ति सदैव निराश प्रतीत होता है, हमेशा डिजेक्टेड रहेगा, आ, आ, कोई आशा की किरण उसके अंदर नहीं दिखाई देगी, जीवन एकदम नीरस प्रतीत होगा और भौतिक द्रव्यों तथा निद्रा के प्रति व्यसनी बन जाता है। व्यसनी, व्यसनी को बोलते हैं एडिक्ट, है, वो बिल्कुल उसको व्यसन हो जाता है एकदम भौतिक द्रव्य और निद्रा, जैसे शराब, सिगरेट, है, चरस, गांजा, इस तरह से वो काफी व्यसनी हो जाता है।
नौवें श्लोक में अब यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण ये जो तीन गुण बताए हैं, छठवें में सतोगुण, सातवें में रजोगुण और आठवें में तमोगुण, इनका पूरा सारांश यहाँ पर प्रस्तुत करते हैं। तो नवें श्लोक में भगवान कह रहे हैं, सत्वम सुखे संजय, संजयति रजा कर्मणि भारत, ज्ञानमावृत्य तु तमः प्रमादे संजयत्युत। हम्म तो ये अब बोल रहे हैं सतोगुण सुख से बांधता है, सत्वम सुखे संजयति, रजोगुण सकाम कर्म से बांधता है, तमोगुण ज्ञान को ढककर पागलपन से बांधता है, ज्ञान को ढक देता है, अज्ञान से बांधता है, ये समझिए आप, तमोगुण अज्ञान से बांधता है। तो सतोगुण सुख से बांधता है, रजोगुण सकाम कर्म से बांधता है और तमोगुण अज्ञान से ढककर पागलपन से बांधता है। तो यहाँ ये समझने का प्रयास कीजिए, सतोगुण में दो चीजें होती हैं, एक तो व्यक्ति के पास विवेक होता है और दूसरा वो विवेक बुद्धि का इस्तेमाल करके कोई कार्य करता है, तो मतलब वो सक्रिय भी होता है। दोनों चीज, विचारवान भी होता है और सक्रिय भी होता है। तो ये कौन हो गया? ये हो गया सतोगुणी व्यक्ति। रजोगुणी व्यक्ति, उसके पास विचार नहीं होता है, वो इतना गहराई से जैसे सतोगुणी व्यक्ति सोच सकता है उतनी गहराई से नहीं सोच सकता है, है वो अपने स्वार्थ के अनुसार सोचता है और स्वार्थ में वो कई बार गलत कार्य भी कर जाता है, रिश्वत लेना, किसी के साथ धोखा देना, इस प्रकार के कार्य भी कर जाता है, लेकिन वो सक्रिय होता है। तो रजोगुणी व्यक्ति के अंदर सक्रियता है लेकिन विचारशीलता नहीं है, विवेक बुद्धि नहीं है। और तमोगुणी व्यक्ति के अंदर ना विचारशीलता है और ना ही सक्रियता है, ना विचारवान होता है ना सक्रिय होता है, निष्क्रिय पड़ा रहता है, सोता रहता है, अच्छे भूले में अच्छे भले और बुरे में कोई भेद नहीं कर पाता है। तो ये होता है तमोगुणी व्यक्ति। तो ये देखिए यहाँ जो चित्र दिखाए गए हैं, यहाँ पर मादक द्रव्य शराब दिखाई गई है, ये किसकी पहचान है? ये है तमोगुणी व्यक्ति की पहचान। यहाँ दिखाई गई हैं बिल्डिंगें, दफ्तर, कारखाने, ये किसकी पहचान है? ये रजोगुणी व्यक्ति की पहचान है। रजोगुणी व्यक्ति इस बात में बड़ा गौरव महसूस करता है, ये बिल्डिंग मेरी है, मैं इस बिल्डिंग के अंदर काम करता हूँ, मैं इस बिल्डिंग के अंदर कर्मचारी के रूप में रहता हूँ, ये मेरा घर है, इस प्रकार के उसके अंदर भावना रहती है। और ये प्रकृति दिखाई गई है जहां पर सुंदर दृश्य हैं, सुंदर मंद मंद पवन बह रही है, अच्छे प्राकृतिक दृश्य हैं, सात्विक माहौल है, वातावरण है। तो ये सतोगुणी व्यक्ति इस प्रकार के सुखों से बनता है। तो यहाँ भगवान ने नवें श्लोक में यह सब कुछ सारांश के रूप में यहाँ प्रस्तुत किया गया है।
तो अपने तात्पर्य में लिखते हैं, सतोगुणी पुरुष अपने कर्म या बौद्धिक वृत्ति से उसी तरह संतुष्ट रहता है, जिस प्रकार दार्शनिक, वैज्ञानिक या शिक्षक अपनी विद्याओं में निरत रहकर संतुष्ट रहते हैं। रजोगुणी व्यक्ति सकाम कर्म में लग सकता है, वह यथासंभव धन प्राप्त करके उसे उत्तम कार्य में व्यय कर सकता है। कभी कभी वह अस्पताल खोलता है, धर्मार्थ संस्थाओं को दान देता है। तो रजोगुणी व्यक्ति दान क्यों देता है? ताकि समाज में नाम हो। कई लोग जब दान देते हैं तो बड़ी लंबी चौड़ी एक प्लेट लगवाते हैं कि जी फलाना फलाना दान जो है वो उसने व्यक्ति ने इस समय को, इस तारीख को इतने पैसे इस पर्पस के लिए दिया गया, और वो इसलिए करता है ताकि उसका मान सम्मान आगे बढ़े। ये लक्षण है रजोगुणी व्यक्ति के। लेकिन तमोगुण तो ज्ञान को ढक देता है। तमोगुण में रहकर मनुष्य जो भी करता है वह ना तो उसके लिए ना किसी अन्य के लिए हितकर होता है। तो ये तमोगुणी व्यक्ति का यहाँ पर आप उदाहरण देख रहे हैं। आज हम अगला विषय जो इस अध्याय में आ रहा है वो दसवें से लेकर तेरहवें श्लोक में, चार श्लोक हैं। गुणों की प्रधानता की पहचान हम कैसे कर सकते हैं उसके बारे में यहाँ पर हम अब चर्चा कर सकते हैं। <clears throat> तो देखिए दसवां श्लोक अब देखेंगे। दसवें श्लोक में सबसे पहले भगवान बता रहे हैं कि देखिए ये अभी उन्होंने छठवें, सातवें और आठवें श्लोक में बताया है सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण, अलग अलग इनकी व्याख्या की है। दसवें श्लोक में वो बता रहे हैं कि ये तीनों गुणों में एक प्रतिस्पर्धा चलती है। किसी भी जीवात्मा के अंदर, किसी भी देहधारी जीव के अंदर इन तीनों गुणों के अंदर प्रतिस्पर्धा चलती है। जैसे आप देखते हैं ना कई बार एक दौड़ होती है तो कभी कोई धावक आगे निकल जाता है, कोई पीछे रह जाता है, फिर कोई धावक आगे निकल जाता है, पीछे रह जाता है, कंपटीशन चलता है, प्रतिस्पर्धा। तो ऐसी तीनों गुणों के बीच में भी प्रतिस्पर्धा चलती है। वो कैसे? रजस्तमश्च रजस्तमश्च चाभिभूय सत्वं भवति भारत, रजः सत्वं तमश्चैव तमः सत्वं रजस्तथा। <clears throat> अर्थात रजस तमस चाभिभूय, कभी कभी रजोगुण और तमोगुण को हराकर, रजस और तमस, आभिभूय, आभिभूय मतलब उसको हराकर, उसके पार जाकर, सत्वम भवति भारता, सतोगुण प्रधान बन जाता है। रजोगुण और तमोगुण को हराकर कभी कभी सत्व प्रधान बन जाता है। रजः सत्वम तमश्चैव तमः सत्वम रजस्तथा। और कभी कभी रजोगुण सत्व और तम को हरा देता है और कभी कभी तमोगुण सत्व और रजोगुण को हरा देता है।
कभी कभी रजोगुण तमोगुण को हरा देता है, सतोगुण प्रधान बन जाता है और रजस सत्वम तमश्चैव कभी रजोगुण सतोगुण और तमोगुण को और तो कभी तमोगुण सतोगुण और रजोगुण को हरा देते हैं। तो इस तरह से तीनों गुणों में आपस में प्रतिस्पर्धा चलती रहती है। इस बात को, इस श्लोक को आप बड़े आसानी से, बड़ी सरलता से समझ सकते हैं। कई बार आप अपने जीवन में ये अनुभव करते हैं कि हम कोई निर्णय लेना चाह रहे हैं, लेकिन हम निर्णय नहीं ले पा रहे हैं। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि अलग अलग गुण हमें अलग अलग निर्णय लेने के लिए बाधित करते रहते हैं। जब हम कभी सत्व गुण में स्थित होते हैं तो हमें एक प्रकार के निर्णय पर हमारा विचार बनता है। कभी हम रजोगुण पर स्थित होते हैं तो दूसरे प्रकार के निर्णय पर हमारा विचार बनता है। कभी हम तमोगुण में स्थित होते हैं तो उसी प्रकार के निर्णय पर हमारा विचार बनता है। <clears throat> है ना? तो इस तरीके से आप देखते हैं कि जब हम जीवन में अनिर्णय की असमंजस होने की जो परिस्थिति का अनुभव करते हैं, वो क्यों होता है? क्योंकि हमारे भीतर ये जो तीनों गुण हैं, ये अपने अपना प्रभाव अलग अलग समय पर डालते हैं, जिससे हम कंफ्यूज हो जाते हैं, विचलित हो जाते हैं कि क्या समझें, क्या करें। जैसे अर्जुन महाभारत के युद्ध में विचलित हो रहा था, अर्जुन नहीं समझ पा रहा था कि क्या निर्णय लें। तो वो आप स्थिति देख सकते हैं कि कैसे गुण जो थे अर्जुन के व्यक्तित्व के ऊपर प्रभाव डाल रहे थे। तो अब दूसरा उदाहरण आप देखिए। दूसरा उदाहरण आप मान लीजिए यहाँ पर हम प्रभुपाद जी के तात्पर्यों के हिसाब से चलते हैं। तो यहाँ प्रभुपाद जी अपने तात्पर्य में लिख रहे हैं, जब रजोगुण प्रधान होता है तो सतो तथा तमोगुण परास्त रहते हैं। जब सतोगुण प्रधान होता है तो रजो तथा तमोगुण परास्त हो जाते हैं। यह प्रतियोगिता निरंतर चलती रहती है। उदाहरण देखें, उदाहरण है मान लीजिए कक्षा में एक उपस्थित छात्र। अब मान लीजिए कक्षा में तीन छात्र बैठे हुए हैं, एक सतोगुणी छात्र है, एक रजोगुणी छात्र है और एक तमोगुणी छात्र है। तो रजो सतोगुणी छात्र क्या है? वो तो बिल्कुल ध्यान पूर्वक सुन रहा है कक्षा को। वो जानता है कि ज्ञान लेना उसके लिए बड़ा आवश्यक है, उसके स्वभाव में है कि ज्ञान लिया जाए। वो बड़ा ध्यानपूर्वक सुनता है। जो व्यक्ति रजोगुण में है, जो छात्र रजोगुण में है, उसके दिमाग में क्या चल रहा है? अरे अभी तो अगला पीरियड भी है, मुझे तो ये काम भी करना है, मुझे तो खेलने भी जाना है, मुझे तो आ, फलाने दोस्त से भी बात करनी है, मुझे वो होमवर्क भी करना है। उसके दिमाग में यही बात चलती रहती है कि मुझे क्या करना है, कैसे करना है, कब करना है, उसका ध्यान कक्षा में नहीं है। वो कुछ ना कुछ दिमाग में उधेड़ बुन चलती रहेगी। ये हो गया रजोगुण व्यक्ति।
जो व्यक्ति तमोगुण है वो क्या करेगा, क्या फ़ायदा, ये तो बोलते रहेंगे टीचर तो उसका तो काम ही बोलना है। मैं आ, ऐसा करता हूँ, सुबह थोड़ा पाँच मिनट कम आ, सोया था, छह बजे का अलार्म लगाया था, लेकिन मैं पाँच बज के पचपन मिनट पे उठ गया था, तो पाँच मिनट में जो, जो मैंने नींद पूरी नहीं करी है वो मैं सो लेता हूँ। तो तमोगुणी व्यक्ति सो जाता है। तो इस प्रकार से ये जो गुण है ये हमारे जीवन में अलग अलग प्रकार से प्रभाव डालते हैं। और जैसे मैंने आपको बताया कि जीवन में अनिर्णय की स्थिति जो हम कई बार अनुभव करते हैं तो वो भी इसी कारण से होती है कि इन गुणों में वास्तव में निरंतर प्रतियोगिता चलती रहती है। आगे देखिए प्रभुपाद जी क्या लिखते हैं तात्पर्य में। यद्यपि प्रकृति के ये तीन गुण होते हैं, किंतु कोई संकल्प कर ले तो उसे सतोगुण का आशीर्वाद तो मिल ही सकता है। ये देखिए, ये बहुत सुंदर बात लिखी है प्रभुपाद जी ने। आशा की किरण है हमारे लिए जो वास्तव में कई बार रजोगुण और तमोगुण के प्रभाव से अपने जीवन में परेशान होते रहते हैं। तो प्रभुपाद जी ने क्या लिखा है, कोई संकल्प कर ले। संकल्प, संकल्प का मतलब यह है कोई यदि अपने जीवन को नियमों में बाँध ले, संकल्प के आधार पर अपने जीवन का यापन करे, तो उसे सतोगुण का आशीर्वाद तो मिल ही सकता है। अब देखिए, हम बार बार आपको कहते हैं कि आप अपने जीवन में चार नियमों का पालन कीजिए, किसी प्रकार का मांसाहार नहीं कीजिए, किसी प्रकार का नशा नहीं कीजिए, जुआ मत खेलिए, पराई स्त्री और पुरुष संबंध जो है वो मत रखिए। ये सब क्या है? ये वास्तव में मनुष्य को या जीवात्मा को मनुष्य के धरातल पर लाने वाले या सतोगुण में लाने वाले नियम हैं। जब वो इस प्रकार से अपने जीवन का यापन करेगा तो वो संकल्प लेगा और वास्तव में सतोगुण पर स्थित होगा। कम से कम मनुष्य तो कहलाए, मनुष्य कहलाने के लायक तो बने। लेकिन आगे प्रभुपाद जी क्या लिख रहे हैं, तो सतोगुण का आशीर्वाद तो मिल ही सकता है, संकल्प कर ले, नियमों में अगर चले तो सतोगुण तक तो पहुँच ही जाएगा। और फिर भगवत गीता के ज्ञान की विशेषता क्या है वो अब देखिए, वो प्रभुपाद जी कह रहे हैं जो हम आ, कक्षा के आरंभ में आपको बताना चाह रहे थे। और वह इसे लांघ कर शुद्ध सतोगुण में स्थित हो सकता है, जिसे वासुदेव अवस्था कहते हैं। ये समझिए, देखिए, इसे लांघ कर शुद्ध सतोगुण में स्थित हो सकता है, जिसे वासुदेव अवस्था कहते हैं। तो ये भगवत गीता का ज्ञान आपको केवल सतोगुण तक सीमित रखने के लिए नहीं है, ये भगवत गीता का ज्ञान आपको वासुदेव अवस्था तक पहुँचाने के लिए है। वासुदेव अवस्था क्या? वासुदेव अवस्था में व्यक्ति सोचता है कि मैं तो भगवान का ही दास हूँ, मैं तो भगवान का सेवक हूँ, मेरे जीवन में कोई भी सफलता है तो वो मेरे कारण नहीं है, वो मेरे ऊपर भगवान की कृपा के कारण है। है मैं अपने जीवन के अंदर वास्तव में यदि कुछ अच्छा करना चाहता हूँ तो यदि वो भगवान की सेवा के रूप में यदि मैं कर सकूँ तो वो सर्वश्रेष्ठ सेवा है। तो ये है वासुदेव अवस्था।
आपने देखा सतोगुण में सुख है, सतोगुण में ज्ञान है, लेकिन उसमें अहंकार का भाव है कि ये तो मैंने किया है। लेकिन वासुदेव अवस्था में क्या बात है? वासुदेव अवस्था में ये बात है जहाँ व्यक्ति भगवान को ही अपने जीवन का केंद्र मानता है। मेरा जन्म इतने अच्छे परिवार में हुआ, मुझे इतने अच्छे माता पिता मिले, मुझे इतना अच्छा शिक्षा का स्कूल मिला, मेरा सौभाग्य है, वास्तव में सब भगवान की कृपा है। मैं अपना जीवन भी भगवान की ही सेवा में देना चाहता हूँ। ये है वासुदेव अवस्था। इस प्रकार की चेतना होना ये वासुदेव अवस्था है और इस प्रकार की चेतना ही, इसे ही भगवान श्री कृष्ण इस चौदहवें अध्याय के आरंभ में बोलते हैं सर्वश्रेष्ठ ज्ञान, जिसका अभी छब्बीसवें और सत्ताईसवें श्लोक में भगवान इसी अध्याय में विवरण करेंगे। तो वासुदेव अवस्था में क्या होता है? जिसमें वह ईश्वर के विज्ञान को समझ सकता है। वही मैंने आपको भी बताया। विशिष्ट कार्यों को देखकर ही समझा जा सकता है कि कौन व्यक्ति किस गुण में स्थित है। तो अलग अलग कार्य देखकर आप बता सकते हैं कि भाई ये तो सतोगुणी व्यक्ति है, ये रजोगुणी व्यक्ति है, ये तमोगुणी व्यक्ति है। तो उसकी चर्चा अब देखिए आगे ग्यारहवें, बारहवें और तेरहवें श्लोक में भगवान उसी बात की चर्चा यहाँ पर अब करेंगे। <clears throat> तो भगवान अब क्या कह रहे हैं? भगवान कह रहे हैं कि सतोगुण की वृद्धि होने पर किस प्रकार का प्रभाव होता है। तो देखिए छठवें, सातवें और आठवें श्लोक में अलग अलग गुणों के बारे में उन्होंने बताया। नवें श्लोक में उन्होंने कहा कि भाई देखो ये सारांश है, ये, ये उनका प्रभाव है। दसवें श्लोक में उन्होंने कहा कि ये तीनों ऐसा नहीं है कि अलग अलग हैं, ये तीनों एक साथ अपना अपना प्रभाव छोड़ते हैं। कभी कोई आगे निकलता है, कभी कोई पीछे रह जाता है, कभी कोई पीछे रह जाता है, कभी कोई आगे निकलता है। ये उन्होंने बताया। अब ग्यारहवें, बारहवें और तेरहवें श्लोक में वो बताएँगे कि जब सतोगुण आगे होता है, जब सतोगुण की प्रधानता होती है, जब सतोगुण वास्तव में वृद्धि में होता है, वृद्धि मतलब जैसे समुद्र में जब ज्वार भाटा आता है, मतलब जब टाइड्स आती हैं तो उसके लेवल में वृद्धि हो जाती है ना, उसके स्तर में वृद्धि हो जाती है। तो इसी तरह से हमारे शरीर में भी कभी सत्वगुण वृद्धि पर होता है, कभी तमोगुण वृद्धि पर होता है, कभी रजोगुण वृद्धि पर होता है। तो अलग अलग गुणों की वृद्धि होने पर वास्तव में क्या होता है, किस प्रकार से आप उसको समझ सकते हैं, इन बातों की चर्चा वो ग्यारहवें, बारहवें और तेरहवें में करी गई है। तो वैसे ऊपरी तौर पर आप देखें तो छठवां, सातवां और आठवां श्लोक तथा ग्यारहवां, बारहवां और तेरहवां श्लोक लगभग एक जैसे लगते हैं, पर उनमें थोड़ा अंतर है। छठवें, सातवें और आठवें में तो अलग अलग करके उन्होंने समझाया है, लेकिन ग्यारहवें श्लोक को जो प्रस्तुत किया है वो ये किया गया है कि यदि इस गुण की प्रधानता हो तो फिर क्या होगा। तो देखिए भगवान कह रहे हैं, सर्वद्वारेषु देहिस्मिन् प्रकाश उपजायते ज्ञानम यदा तदा विद्या ज्ञानम तदा यत, ज्ञानम यदा तदा विद्या विवृद्धम सत्वमित्युत। विवृद्धम विवृद्धम, वृद्धम मतलब वृद्धि होने पर सत्वम इत्युत। तो यदि इस प्रकार की बातें हों तो आप ये समझिए कि सत्व जो है वो वृद्धि पर है। तो भगवान यहाँ पर ये नहीं कह रहे हैं कि केवल सत्व है, जैसा कि उन्होंने छठवें श्लोक में कहा। यहाँ पर ये कह रहे हैं कि बाकी गुण भी हैं, लेकिन जब सत्व वृद्धि पर होता है तो फिर क्या होता है? सर्वद्वारेषु देहेस्मिन प्रकाश उपजायते। शरीर के सभी द्वारों में प्रकाश हो जाता है। अब प्रकाश कितने, शरीर में कितने द्वार हैं? नौ द्वार हैं। आगे पढ़ेंगे उसके बारे में प्रभुपाद जी के तात्पर्य में, आगे देखिए। तो उन सब में प्रकाश हो जाता है। प्रकाश किस चीज़ का? प्रकाश होता है ज्ञान का। जो ज्ञान कभी हमने अपने जीवन में लिया तो उसका ज्ञान का प्रकाश हो जाता है। ज्ञानम यदा तथा विद्या। विद विवृद्धम सत्वम इत्युता। तो सतोगुण को बढ़ा हुआ जानो। अब प्रभुपाद जी के तात्पर्यों के अनुसार समझेंगे अलग अलग बातों को। शरीर में नौ द्वार हैं। नौ द्वार कैसे? जो आपका ये मुखमंडल है, सात द्वार तो यहाँ है और नीचे का जो शरीर का हिस्सा है, वहाँ पर दो द्वार हैं। तो कौन कौन से हैं? दो आँखें, दो कान, दो नथुने, एक मुँह। तो दो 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 दो, छह और एक सात। गुदा तथा उपस्थ। उपस्थ बोलते हैं प्रजनन इंद्रियों को लिंग को, और गुदा जो बोलते हैं, जो पीछे मलमूत्र मल मलमूत्र का द्वार होता है। <clears throat> शरीर में नौ द्वार हैं, दो आँखें, दो कान, दो नथुने, मुँह, गुदा और उपस्थ। जब प्रत्येक द्वार सत्व के लक्षण से दीपित हो जाएँ, तो समझना चाहिए कि उसमें सतोगुण विकसित हो चुका है। मतलब द्वारों का प्रकाशित होना या द्वारों का दीपित हो जाने का मतलब ये नहीं है कि कोई बल्ब जल जाता है अंदर। मतलब ये है कि ज्ञान से वो प्रकाशित हो जाते हैं। अर्थात क्या? व्यक्ति को ये बोध रहता है कि अपने इन इंद्रियों को, अपने इन द्वारों को वास्तव में इनका सही उपयोग कैसे करना है। जैसे आप उदाहरण लीजिए आँखें, उसे ये ज्ञान रहता है कि आँखों से अच्छा दृश्य क्या देखना है, गलत दृश्य क्या नहीं देखना है। कान, कौन सी बात अच्छी है जिसे सुनना है, जैसे भगवान के गुणगान को सुनना है, किसी की निंदा को नहीं सुनना है, भगवान की निंदा को नहीं सुनना है, भगवान के भक्तों की निंदा को नहीं सुनना है। तो ये ज्ञान जो है, जो व्यक्ति सतोगुण में होता है उसको रहता है। दो नथुने है, भगवान को चढ़ाए हुए पुष्प उनको सूंघना है, है किसी अन्य वस्तु को नहीं सूंघना है। मुँह मुँह का अर्थ हो गया कि भाई भगवान का प्रसाद खाना है या ऐसा ऐसा भोजन खाना है जिससे स्वास्थ्य में वृद्धि हो, तो ये मुँह। तो इस प्रकार से शरीर में नौ द्वार हैं। जब प्रत्येक द्वार सत्व के लक्षण से दीपित हो जाए तो समझना चाहिए कि उसमें सतोगुण विकसित हो चुका है।
सतोगुण में सारी वस्तुएँ अपनी सही स्थिति में दिखती हैं, सही सही सुनाई पड़ता है, सही ढंग से उन वस्तुओं का स्वाद मिलता है। मनुष्य का अंतः तथा बाह्य शुद्ध हो जाता है, प्रत्येक द्वार में सुख के लक्षण दिखते हैं और यही स्थिति होती है सत्वगुण की। मतलब जैसे कि हमने पहले भी चर्चा करी कि सत्वगुण में जब कोई व्यक्ति होता है तो वो सही निर्णय लेता है, सही प्रकार से कार्य करता है, तो इसलिए वो बुरे कर्मों में नहीं फंसता है। इसलिए यहाँ लिखा है उसका अंतः मतलब अंदर से और बाहर से बाहर से दोनों वो शुद्ध रहता है, पवित्र रहता है। रजोगुण की वृद्धि होने पर क्या होता है? अब वही भगवान बता रहे हैं, वही शब्द यहाँ पर आया, विवृद्धे भरतर्षभा, उसकी वृद्धि होने पर हे भरत श्रेष्ठ क्या होता है? रजोगुण की वृद्धि होने पर लोभ प्रवृत्तिरारंभ कर्मणाम शमः प्रस्पृह रजस्येतानि जायन्ते विवृद्धे भरतर्षभ। मतलब रजोगुण की वृद्धि होने पर हे भरत श्रेष्ठ क्या होता है? अत्यधिक लोभ, कार्यों, गहन उद्यम, सकाम कर्मों में अनियंत्रित इच्छा एवं लालसा के लक्षण। देखिए लोभ, लोभ का अर्थ क्या हुआ? लोभ मतलब साधारण भाषा में कहा जाए तो ये दिल मांगे मोर। जैसे मैं पहले बोल रहा था, अगर एक साइकिल है तो स्कूटर चाहिए, स्कूटर है तो गाड़ी चाहिए, गाड़ी चाहिए तो और बड़ी गाड़ी चाहिए या हवाई जहाज़ चाहिए, है ना? तो ये लोभ का लक्षण है। लोभ मतलब कभी भी संतुष्ट नहीं होता है, लोभ ही बना रहता है। आज किसी के पास जो भी है उसको लेकर कोई संतुष्टि उसके पास नहीं रहती है। प्रवृत्ति, प्रवृत्ति मतलब अपनी आ, अपनी रुचि के अनुसार किसी कार्य में संलग्न होना। <clears throat> मतलब अधिक से अधिक कार्य करना चाहता है। और आरंभ, आरंभ का वैसे सामान्य रूप से हिंदी में अर्थ होता है शुरुआत करना, आरंभ करना, लेकिन आरंभ का संस्कृत में एक और अर्थ है, अर्थात गहन उद्यम, बहुत ज्यादा काम करना, बहुत ज्यादा मेहनत करना है, गहन उद्यम। कर्मणाम शमः स्पृह, कर्मणाम अशमः स्पृह मतलब सकाम कर्मों में अनियंत्रित इच्छा। अशमा, शम बोलते हैं मन को नियंत्रण करना, जैसे शम और दम ये ब्राह्मण के गुण होते हैं, लेकिन यहाँ जो शब्द आया वो आया है अशमा। अशमा मतलब अनियंत्रित मन।
सकाम कर्मों में अनियंत्रित इच्छा एवं लालसा के लक्षण। है तो ये एक तरीके से रजोगुण की वृद्धि जब होती है तो इस प्रकार के लक्षण उपस्थित होते हैं। रजस ये तानी जायन्ते विवृद्धे भरतर्षभा। तो यहाँ आप देखिए, चित्र में दिखाया गया है कि कैसे कोई व्यक्ति धन को लेकर बचाना चाहता है, जिसके पास धन नहीं है वो और धन चाहता है। यहाँ पर एक स्त्री और पुरुष का आकर्षण के रूप में रजोगुण को दिखाया गया है और इस तरह से यहाँ पर रजोगुण का चित्रण किया गया है। प्रभुपाद जी के तात्पर्यों के माध्यम से समझिए, रजोगुणी व्यक्ति कभी भी पहले से प्राप्त पद से संतुष्ट नहीं होता, वह अपना पद बढ़ाने के लिए ललायित रहता है। यदि उसे मकान बनवाना है तो महल बनवाने के लिए भरसक प्रयत्न करता है, मानो वह उस महल में सदा रहेगा। यदि मकान में उसकी बात बन सकती है तो वो मकान नहीं चाहिए, महल चाहिए। वह इंद्रिय तृप्ति के लिए अत्यधिक लालसा विकसित कर लेता है, उसमें इंद्रिय तृप्ति की कोई सीमा नहीं है, है ना। जैसे महात्मा गांधी ने भी कहा है कि इस धरती पर उतना तो है कि जो मानवता की पूरी पूर्ति कर सके, लेकिन मानवता का लोभ पूरा कर सके इस धरती के पास उतना नहीं है। तो वही रजोगुणी व्यक्ति की एक तरीके से चरित्र रहता है। वह सदैव अपने परिवार के बीच तथा अपने घर में रहकर इंद्रिय तृप्ति करते रहना चाहता है। इसका कोई अंत नहीं है। इन सारे लक्षणों को रजोगुण की विशेषता माना जाना चाहिए। अब आज के अंतिम श्लोक पर यह है, तमोगुण के वृद्धि होने पर क्या होता है। तो जैसे आप देखिए पिछले श्लोक में मैंने बताया था तमोगुण जो है वो सत्वगुण का बिल्कुल उल्टा है। सतोगुण में आपने क्या देखा? प्रकाश, और तमोगुण में अप्रकाश। तो शुरुआत ही वहीं से होती है। अप्रकाशो अप्रवृत्तिश्च, दोनों चीज, अप्रकाश और अप्रवृत्ति। देखिए पिछले में आपने क्या देखा? लोभ और प्रवृत्ति। प्रवृत्ति मतलब सक्रिय रहना, किसी ना किसी कार्य को करने की इच्छा रखना। लेकिन यहाँ पर क्या है? अप्रकाश अप्रवृत्ति। ना तो बुद्धि पूरी है, विवेक है पूरा कोई, और ना ही कुछ करना चाहते हैं। प्रमादो मोह एवच तमस्य तानी जायन्ते विवृद्धे कुरु नंदना। देखिए विवृद्धे जो है ये शब्द तीनों श्लोकों में आया है, यहाँ पर भी आया है, यहाँ पर भी विवृद्धे आया है, और सत्व गुण में भी आप देखिए विवृद्धम, विवृद्धम सत्वम इत्युता। तो हर श्लोक में ये विवृद्धे मतलब दसवें श्लोक में ये बताने के बाद कि भाई देखिए इनमें आपस में कंपटीशन है, कभी कोई ज्यादा कभी कोई कम। तो ग्यारहवें बारहवें और तेरहवें में ये बताया है, इस तरह से व्याख्या की गई है कि जब सतोगुण ज्यादा है तो ये देखने को मिलेगा, जब तम रजोगुण ज्यादा है तो ये देखने को मिलेगा। इस तरह से व्याख्या की गई है।
अप्रकाशो अप्रवृत्तिश्च। अप्रकाश मतलब अंधेरा। अंधेरा मतलब ज्ञान का अभाव, अंधकार। ज्ञान हमें क्या बल देता है? ज्ञान हमें ये शक्ति देता है कि हम सही और गलत में निर्णय कर सकें। ये बुद्धि देता है, ये चक्षु देता है, ये देखने की दृष्टिकोण देता है ज्ञान। तो अंधेरा, अंधेरे का मतलब नहीं मालूम कहाँ जाना है, इस तरफ़ जाना है कि उस तरफ़ जाना है, क्योंकि अंधकार नज़र आता है, सही और गलत में निर्णय नहीं कर पाते हैं। अप्रवृत्ति, अप्रवृत्ति मतलब निष्क्रियता, एक जगह बैठे हैं तो बैठे हैं, कुछ करना नहीं चाहते, बस ख्याली पुलाव बनाना है, हम फलाना व्यापार शुरू करेंगे, हम फलानी जगह घूमने जाएँगे, पर जब करने की वक्त नौबत आती है तो बस क्या करेंगे, बैठे हैं आराम से हैं, ठीक है, चल रहा है। प्रमादो मोह एवच, पागलपन तथा मोह है। तमस्येतानी जायन्ते विवृद्धे कुरु नंदना, तमोगुण से प्रकट होने वाले लक्षण, यही चीज यहाँ पर भगवान बता रहे हैं। तो देखिए मोह का क्या अर्थ है वो प्रभुपाद जी के तात्पर्य में आप यहाँ पर समझेंगे। <clears throat> जहाँ प्रकाश नहीं होता वहाँ ज्ञान अनुपस्थित रहता है। तमोगुणी व्यक्ति किसी नियम से बंधकर कार्य नहीं करता। देखिए बड़ा महत्वपूर्ण है, कोई नियम नहीं मानते हैं कि भाई विवाह करना है तो ठीक है, पंडित जी को बुला के मंदिर में जाके वेद मंत्र इत्यादि पढ़ाकर कोई विवाह करें, समाज के दस लोगों को बुलाएँ, आशीर्वाद लें माता पिता से। नहीं, विवाह विवाह की क्या ज़रूरत है, साथ रहना है। जैसे आजकल के समाज में आजकल बहुत हो गया है लिविंग रिलेशनशिप बोलते हैं ना आज की, तो भाई विवाह करने की क्या ज़रूरत है, तो साथ में रहना है तो विवाह क्यों करें, क्यों ये सब रीति रिवाज मानना है, क्यों समाज में बताना है, साथ रह रहे हैं, तुम मुझे पसंद करते हो, मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, ठीक है, ये तमोगुणी लक्षण है। किसी नियम में बंध कर कार्य नहीं करते हैं, वह अकारण ही अपनी सनक के अनुसार कार्य करना चाहते हैं। जैसा हमारी बुद्धि को ठीक लगेगा ना वैसा करेंगे, हमारी सनक से चलेंगे। यद्यपि उसमें कार्य करने की क्षमता होती है, किंतु वह परिश्रम नहीं करता है। काम कर सकता है, पढ़ा लिखा है, चीजों को यदि समझना चाहे तो समझ सकता है, लेकिन परिश्रम नहीं करना चाहता है। तो प्रभुपाद जी यहाँ लिख रहे हैं यही मोह कहलाता है। मोह मतलब सही गलत में जब भेद नहीं कर पाते हैं तो उसे मोह कहते हैं। जैसे अर्जुन वास्तव में मोहित हो गया था, ये तो मेरे गुरुजन हैं, ये तो मेरे बंधु हैं, हैं मैं इनको कैसे मारूं, तो वो मोहित हो गया था। यद्यपि चेतना रहती है लेकिन जीवन निष्क्रिय रहता है, ये तमोगुण के लक्षण हैं। यद्यपि चेतना रहती है लेकिन जीवन निष्क्रिय रहता है। चेतना रहती है मतलब जीवित तो है लेकिन मृत व्यक्ति के समान है, कहीं कुछ करना नहीं, कहीं आना नहीं, कहीं जाना नहीं, बिल्कुल अपना एक जगह टिके हुए हैं और वैसे ही अपना जीवन पूरा बिता देते हैं। ये तमोगुण के लक्षण है। तो आप देखिए ये जो भगवत गीता का चौदहवां अध्याय है जो हम पढ़ रहे हैं, यदि आप इसका विवरण किसी नास्तिक व्यक्ति को भी करेंगे तो वो भी इसको समझेगा। नास्तिक व्यक्ति वो व्यक्ति है जो ईश्वर में विश्वास नहीं करता है। लेकिन भगवत गीता के इस अध्याय में जिस प्रकार से इन गुणों का व्याख्या की गई है, वो कोई भी सामान्य व्यक्ति जिसके पास थोड़ी सी भी बुद्धि हो, वो ये जान सकता है कि ये जो विवरण भगवान दे रहे हैं, ये हाँ वास्तव में मैं अपने जीवन में ऐसी अनुभूति करता हूँ, ऐसा मुझे अनुभव होता है। तो आ, किसी नास्तिक व्यक्ति को यदि भगवत गीता पढ़ानी हो तो सबसे पहले उसे चौदहवां अध्याय गुणों की व्याख्या आप उन्हें करें कि देखिए क्या आपको ये लगता है कि ये आ, कोई बहुत विचित्र बात लिख दी गई है? ठीक है, आत्मा, शरीर, पुनर्जन्म, ये सब बातें आप माने ना माने आपकी मर्ज़ी, लेकिन इस शास्त्र में ये जो जीवन का दर्शन दिया गया है, ये जो जीवन का मनोविज्ञान दिया गया है, वैदिक मनोविज्ञान भगवान के द्वारा स्वयं, इसके माध्यम से आप किसी नास्तिक व्यक्ति को भी भगवत गीता के नज़दीक ला सकते हैं, उसको पढ़ा सकते हैं, उसको एटलीस्ट उसका कुछ ना कुछ श्रद्धा इस शास्त्र में, इस अध्याय के माध्यम से विकसित कर सकते हैं। तो चलिए आज की सभा यहीं समाप्त करते हैं। श्रीमद् भगवत गीता की जय, श्रील प्रभुपाद जी की जय। कोई प्रश्न टिप्पणी हो तो हम अब आ, उस पर चर्चा कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।
हरे कृष्णा प्रभु जी। हम्म,
हाँ माता जी बताइए।
हाँ मतलब मेन है कि सब में ये तीनों गुण होते हैं और अकॉर्डिंगली हम लोग उसके हिसाब से अपना लाइफ चलाते हैं।
जी।
हम्म, हम्म, और फिर हाँ
हाँ, हम गुणों से बंध जाते हैं ना, तो हम अब हमारी लाइफ जो इन गुणों के अनुसार चलने लगती है।
हाँ फिर मतलब हमें स, ज्यादा करके सतोगुण के हिसाब से अपनी लाइफ चलानी चाहिए। हम्म
हाँ, सतोगुण का चुनाव हम अधिक से अधिक करें, वो हमारे जीवन में सर्वश्रेष्ठ है। तो सबसे अच्छा तो ये है कि सत्संग नियमित रूप से करें, चार नियमों का पालन जो आपको बताया है वो नियमित रूप से करें, और भगवान की जो पूजा उपासना है, इन सब प्रक्रियाओं को अपने जीवन में दृढ़ता से संकल्प लें कि हमें छोड़ना नहीं है।
हम्म, हम्म,
तो आप न केवल सतोगुण में स्थित रहेंगे, बल्कि आप शुद्ध सत्व गुण में भी आप आ, मतलब वहाँ पर भी आप प्रगति कर सकते हैं,
हाँ हाँ सर। हम्म।
है ना। तो ये जो पूजा पाठ है, ये जो आध्यात्मिक प्रक्रियाएँ हैं, ये वास्तव में सतोगुण से भी ऊपर हैं, ये शुद्ध सत्व गुण के अंतर्गत आती हैं। लेकिन जब शुद्ध सत्व गुण का अभ्यास करेंगे तो सतोगुण में तो आएँगे कम से कम।
हाँ और हमें वो अ, मतलब वो एनकरेज करती है और हमें अ, वो ईगो नहीं आना चाहिए हमारे में, वो मेन है।
हाँ जी, वो भी है, वो भी है।
हम्म, हम्म,
तो विशुद्ध सत्व में रहेंगे तो अहंकार का भाव नहीं आएगा। हम भगवान के शरणागत अनुभव करेंगे, भगवान की कृपा को आ, हर समय अपने जीवन में अनुभव करते रहेंगे।
हाँ
है ना?
और लोग ऐसे भी होते हैं कि हमने भगवान का काम किया तो भी बोलते रहते हैं मैंने ये किया भगवान के लिए वो किया।
इसलिए
हम्म।
हाँ तो रजोगुणी वो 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 रजोगुणी उपासना हो गई।
वो सब भी हाँ।
वो उपासना रजोगुणी हो गई। इस जीवन में, इस संसार में आप हर हर वस्तु को इन तीन गुणों के आधार पर आप बांट सकते हैं।
हाँ।
जैसे राजनीतिज्ञ जो राजनीति करते हैं, है ना, जो राजनीति करते हैं लोग, उनमें भी आप देखेंगे कोई व्यक्ति सतोगुणी राजनीति करता है, कोई व्यक्ति रजोगुणी राजनीति करता है।
हम्म, हाँ।
रजोगुणी राजनीति क्या होती है कि जिसमें व्यक्ति सत्ता का लोभ इसलिए है कि मुझे अपने परिवार के लिए अपना घर भरना है,
हम्म। हाँ।
है? और सत्वगुणी राजनीति क्या होती है? मुझे देश के लिए कुछ करना है, मुझे अपने समाज के लिए कुछ करना है।
हम्म,
है?
हाँ।
तमोगुणी राजनीति क्या होगी कि मुझे अपना तो आँख फोड़नी है, सामने वाले की भी आँख भी फोड़नी है।
बराबर। हम्म,
वो वो तमोगुणी राजनीति होगी,
हाँ।
है ना। तो हर हर वस्तु को, हर व्यवहार को आप इन तीनों गुणों के अंतर्गत आप उनका वर्गीकरण कर सकते हैं। कोई अध्यापक है, तीन अध्यापक हैं, एक अध्यापक अपनी कक्षा में पढ़ाने जाता है तो इस भावना से जाता है कि ये बच्चा जब मेरे से पढ़ेगा तो देश का महान नागरिक बनेगा।
बराबर। हम्म। हम्म।
दूसरा अध्यापक जाता है तो इस चक्कर में जाता है कि ये क्लास में जाता हूँ तो यहाँ जो बच्चे पढ़ने आते हैं वो ट्यूशन पढ़ने मेरे घर पे भी आएँगे, मेरी जेब भरेगी।
हम्म, हाँ।
और तीसरा है वो जाता ही नहीं क्लास में, क्लास में जाता है तो बच्चों तुमने पिछले पुस्तक में ये सब बातें लिखी हैं, घर जाके ध्यान से पढ़ लेना, इम्तिहान में ये ये क्वेश्चन आ जाएँगे, तुम लिख लेना, मैं तुम्हारे को पास कर दूँगा। ये हो गया तमोगुणी। तो ये जो व्यवहार है ये हमारे भीतर भी कभी सात्विक, कभी रजोगुणी, कभी तमोगुणी, ये ऊपर नीचे होते रहते हैं। पर गुणों की ये जो व्याख्या भगवान ने करी है, ये जो मनुष्य का जो मनोविज्ञान भगवत गीता में बताया गया है, वास्तव में बड़ा ही सुंदर एक चित्रण है। मैंने बताया ना आपको, नास्तिक से नास्तिक व्यक्ति भी इस प्रकार की विवरण को नकार नहीं सकता है।
तो प्रभु जी।
जी जनक जी बताइए प्रभु जी।
हम हम सारे दिन में हम वो तीन गिनो हमारे में रहते हैं। सुबह में हम सतोगुण में होते हैं, थोड़ा दो तीन घंटा हो गया हम रजो तमोगुण में आते हैं और फिर सतगुण में आ जाते हैं। जो आपने बताया कि तमोगुण अज्ञान से होता है, तो रजोगुण भी अज्ञान ही है ना, क्योंकि हम भौतिक सुख के पीछे दौड़ रहे हैं। जब रजोगुण किस रजोगुण में
हाँ, रजोगुण में भी अज्ञान का भाव है, पूरी पूर्ण रूप से ज्ञान नहीं है, पूर्ण रूप से ज्ञान नहीं है, कम से कम वो अपने परिवार का भरण पोषण तो करता है।
हाँ।
है?
हाँ लेकिन जब मैं अज्ञान होता है
वो वो बात अलग है वो बात अलग है। हाँ, वो बात अलग है कि अज्ञान के कारण वो कई बार इस प्रकार के निर्णय लेता है जो स्वार्थ में होते हैं। रिश्वत लेगा, कहीं कोई झूठ बोलेगा।
हाँ।
हम्म, अपना स्वार्थ होता है जब ये सब काम करता है व्यक्ति। रिश्वत लेना, झूठ बोलना, बेईमानी करना, धोखाधड़ी करना।
हाँ।
क्यों? क्योंकि मेरा घर भर जाए, मेरा समाज में एक प्रतिष्ठा हो जाए, लोग बाग कहें कि जी फलाना व्यक्ति जो है वो तो इतने करोड़ रुपए का मालिक है या इतने बड़े बंगले में रहता है।
हम्म हम्म।
वहाँ अज्ञान
सर लेकिन कभी कभी हमें ये सब करना भी पड़ता है वरना बाहर के लोग हमारा एडवांटेज लेते हैं तो हमें वो सब भी ध्यान में रख के थोड़ा थोड़ा I think सब लोग करते हैं हम्म, वरना फिर <laughs> हम्म, हम्म,
म- जी देखिए, जो सतोगुणी व्यक्ति होता है वो रचनात्मक तरीके से अपना रास्ता निकालता है। वो अपनी जो लड़ाइयाँ हैं वो इस तरह से चुनता है जीवन में जिसमें वास्तव में धर्म की कम से कम हानि हो।
अच्छा बराबर हाँ, बराबर हम्म,
कई बार ऐसी परिस्थिति जीवन में आ जाती है जहाँ उसको दो ऐसी स्थितियों के बीच में चुनना पड़ता है जहाँ दोनों ही बातें धर्म के अनुसार यदि जैसे अर्जुन के सामने धर्म संकट था, यदि वो युद्ध करता है तो अपने कुल के लोगों का नाश करना पड़ेगा उसे, और यदि युद्ध नहीं करता है तो क्षत्रिय धर्म से उसे भागना पड़ेगा।
हाँ। हाँ। हम्म,
तो ये धर्म संकट है। तो जो व्यक्ति रजोगुण, जो सत्वगुणी होता है तो वो धर्म के अंतर्गत भी वो तोल के देखता है कि इस समय कौन सा चुनाव करना वास्तव में सर्वश्रेष्ठ है।
हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण।
हाँ प्रभु जी बताइए।
हरे कृष्णा।
हाँ जी।
हाँ जी गुरु जी। हरे कृष्णा।
हाँ प्रभु जी सुन रहे हैं, बोलिए बोलिए।
हाँ जी, दंडवत।
दंडवत जी।
देखिए, मैं जहाँ तक समझा हूँ, सतोगुणी होना सबसे अच्छा है, और सतोगुणी में थोड़ा बहुत रजोगुणी का अगर आ जाता है असर, तो उसको उसके कंट्रोल में रख के, जैसे मैं अभी जैसे डॉक्टर हूँ, मेरी क्लिनिक है, now if I am a service oriented person कि जो पेशेंट आता है मेरे को उसकी सेवा करनी है, पैसा उसके पास है या नहीं।
हम्म। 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 जी। जी।
अभी हमने अपने उनको जैसे बोला हुआ है स्टाफ को, पैसा नहीं पूछना है, जो भी आए उसको ले लेना है, मैं देख लूं, उसके बाद उसके पास पैसे हो दे दे ठीक है, नहीं हो तो उसको thank you कह के जाने देना है।
जी।
अभी दूसरे मेरे को पागल बोलते हैं और कहते हैं नहीं, उनको बोलो पहले पैसे दें तब आपके अंदर आए।
तो मैं उनको बोलता हूँ if you are money orientated you are rajoguni and you are going to be failure in my opinion.
जी जी जी।
But if you are service orientated, सतोगुनी है आप तो पैसा तो आएगा ही आएगा।
ji. जी जी जी।
जिसकी आप सर्विस करेंगे वो normally they come with the mental makeup to pay also majority.
ji. ji Prabhu ji.
तो
हाँ, मैं आपकी बात समझ गया, मैं आपकी बात समझ गया।
हाँ जी।
मैं आ, आपने बहुत अच्छी बात कही और मैं उसी के आधार पर प्रीति माता जी जो बोल रही हैं उसी का मैं उत्तर दे रहा हूँ। देखिए, जब रजोगुण हावी हो जाता है, जब रजोगुण हावी हो जाता है तो सत्वगुण के अनुसार निर्णय नहीं लेता है।
जी गुरु जी जी गुरु
तो हमें रजोगुण को भी अपने सत्वगुण के नियंत्रण में रखना होता है।
जी गुरु जी गुरु यही मेरा भाव है।
तो जब आप अपने तो जब आप अपने रजोगुण को और तमोगुण को सत्वगुण के नियंत्रण में रखकर कोई कार्य करेंगे तो वो आ, सही दिशा में जाएगा।
जी गुरु जी।
माता जी आ, बात बन पाई समझ आ, मतलब?
हाँ हाँ सर हाँ हम्म।
हाँ जी।
कोई वो डिसीजन लेना डिफिकल्ट होता है।
तो जैसे
हम्म हम्म।
हाँ जी।
क्योंकि एक का बुरा होता है दूसरे का अच्छा होता है तो हाँ हम्म।
जी।
मेरी माँ दोनों का भी अच्छा हो सकता है,
<laughs> ओके सर।
जरूरी नहीं है कि एक का बुरा हो तभी दूसरे का अच्छा होगा।
नहीं वो बोलते हैं ना एक का ही एक के हित में दूसरे का अहि- अहित होता है मतलब हम गिरे तो हमारा
हाँ, इसलिए तो अर्जुन
देखिए मेरी माँ, ये बिजनेस में है, somebody's gain is somebody's loss.
अहित है। हाँ <laughs> हाँ बराबर हम्म।
इसलिए तो अर्जुन को महाभारत खरीदा।
तो बिना somebody's loss किसी का गेन नहीं होता है, जितने स्टॉक वगैरह में होते हैं।
हाँ जी, मैं देख रहा हूँ कोई और भी कोई और भी पूछना चाह रहे हैं प्रश्न।
जी।
जी महेश जी, आप कुछ पूछना चाह रहे थे?
नहीं, मैं तो ये कह रहा था कि इसलिए तो अर्जुन का उदाहरण दिया गया है।
हाँ जी, हाँ जी। जी, अर्जुन का उदाहरण इसीलिए दिया गया है क्योंकि वो भी धर्म संकट में था और वो जब भगवान के कहे अनुसार चलने लगा तो उसके सारे संशय दूर हो गए।
हाँ।
जी।
जी सर।
चलिए, और कोई टिप्पणी और, और कोई प्रश्न कोई पूछना चाहते हैं? चलिए, यदि कोई प्रश्न नहीं है तो आपके भाग लेने का, आपके आने का बहुत बहुत धन्यवाद। आपने इतना ध्यान से सब सुना और मुझे अवसर दिया भगवत गीता के चौदहवें अध्याय पर प्रवचन करने का। तो अगली कक्षा में एक बार फिर आगे से आरंभ करेंगे चौदहवें श्लोक से। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा।
हम्म।
हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा। हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण प्रभु जी।
क्यों प्रभु जी हरे कृष्णा।
बहुत अच्छी।
हरे कृष्णा प्रभु जी, हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा।
हरे
हरे कृष्णा माता जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
जाओ।
हरे कृष्णा
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा राकेश जी धन्यवाद।
हरे कृष्णा
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा हरे
अरे रविंद्र जी धन्यवाद। हरे कृष्णा।
हरे
स्वागत।
हरे
हरे कृष्णा
प्रभु जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा अशोक जी। हरे कृष्णा रमेश प्रभु जी धन्यवाद।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा माता जी।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा प्रभु जी। चलिए जी बहुत बहुत धन्यवाद।